नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel knowledge schedule में। आज के वीडियो में हम करेंगे आधुनिक तथा समकालीन कलाकार। हमारा जो ये वीडियो है ये हमारा आधुनिक तथा समकालीन कलाकार है। इसके पहले हमने तंजौर, उड़ीसा, कालीघाट, कंपनी शैली तथा राजा रवि वर्मा और बंगाल शैली के कलाकारों को स्किप कर दिया है। इन सभी को हम एक और वीडियो में करेंगे जो नेक्स्ट वीडियो आपकी होगी। आपका एक कमेंट मैंने देखा था कि मैम पहले आधुनिक कलाकार करा दीजिए, इसलिए पहले आधुनिक कलाकार का वीडियो मैं लेकर आ रही हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। गगनेंद्र नाथ टैगोर, इनका जो जीवन काल है वो है अठारह सौ सड़सठ से लेकर उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी। अठारह सौ सड़सठ में इनका जन्म हुआ था और उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी में इनकी मृत्यु हो गई थी। गगनेंद्र नाथ टैगोर का जन्म कब और कहाँ हुआ था? तो 17 सितंबर अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में कोलकाता के जोरासांको में इनका जन्म हुआ था। ये जो चित्र आप यहाँ देख रहे हैं ये गगनेंद्र नाथ के द्वारा बनाया गया चित्र है जिसका टाइटल है वॉलरूम डांस। ये कार्टूनिस्ट थे और इन्होंने 1915 से लेकर 1916 के बीच इस चित्र को बनाया था। निम्न में से उस चित्रकार की पहचान कीजिए जिसने बंगाल शैली से भिन्न शैली में काम किया। तो ये थे गगनेंद्र नाथ टैगोर जिन्होंने बंगाल शैली से भिन्न शैली में काम किया था। गगनेंद्र नाथ टैगोर की चित्रकला पर निम्न में से किस कला शैली का प्रभाव था? तो घनवादी शैली का प्रभाव गगनेंद्र नाथ के चित्रों पर देखा जाता है। गगनेंद्र नाथ टैगोर के घनवादी चित्र किस तकनीकी के थे? स्याही रेखा चित्र तकनीकी के इनके चित्र देखे जाते हैं। गगनेंद्र नाथ टैगोर के जो घनवादी चित्र थे वो स्याही रेखा चित्र तकनीकी के थे। 1907 ईस्वी में Indian Society of Oriental Art नामक कला संस्था की आधारशिला किस आधुनिक कलाकार ने रखी थी? तो गगनेंद्र नाथ टैगोर ने 1907 ईस्वी में Indian Society of Oriental Art की स्थापना की थी, इनकी इसकी आधारशिला रखी थी। आपसे क्वेश्चन डायरेक्ट भी पूछ लेता है कि Indian Society of Oriental Art नामक जो कला संस्थान है उसकी आधारशिला किसने रखी थी? तो आप बताएंगे गगनेंद्र नाथ टैगोर ने। सन 1912 ईस्वी में रविंद्रनाथ टैगोर की पुस्तक जीवन स्मृति का चित्रण किसने किया था? तो जीवन स्मृति जो पुस्तक थी उसका चित्रण किया था गगनेंद्र नाथ टैगोर ने। इसके अलावा चित्रांगदा नामक पुस्तक को अवनींद्रनाथ ने चित्रित किया था और गीतांजलि नामक पुस्तक को नंदलाल बोस ने चित्रित किया था। तो तीनों ही चीज़ें आपको यहाँ क्लियर हो गई हैं कि रविंद्रनाथ की जो तीन पुस्तकें थीं जिनको चित्रित किया गया था, तो अगर गगनेंद्रनाथ का पूछे तो गगनेंद्रनाथ ने जीवन स्मृति को चित्रित किया था, अवनींद्रनाथ का पूछे तो अवनींद्रनाथ ने चित्रांगदा नामक पुस्तक के बत्तीस चित्र बनाए थे और नंदलाल बोस का पूछे तो नंदलाल बोस ने गीतांजलि नामक पुस्तक को चित्रित किया था।
भारत के प्रथम घनवादी चित्रकार थे गगनेंद्र नाथ टैगोर। भारत के प्रथम कार्टूनिस्ट थे गगनेंद्र नाथ टैगोर। अगर घनवादी चित्रकार पूछे या आपसे प्रथम कार्टूनिस्ट पूछे, तब आप गगनेंद्र नाथ टैगोर ही लगाएंगे। घनवाद से प्रेरित कुछ अन्य चित्रकारों के नाम बताइए। तो जॉर्ज कीट, बेंद्रे, जहांगीर साबावाला, राम कुमार तथा हुसैन, ये सभी घनवाद से प्रेरित चित्रकार थे। कुटीर उद्योगों को प्रोत्साहन हेतु गगनेंद्र नाथ टैगोर ने कौन सी संस्था खोली? तो बंगाल होम इंडस्ट्रीज एसोसिएशन के नाम से इन्होंने एक संस्था का निर्माण किया था, बंगाल होम इंडस्ट्रीज एसोसिएशन। ये थी संस्था जो इनके द्वारा खोली गई थी। किसके प्रोत्साहन के लिए? कुटीर उद्योगों के प्रोत्साहन हेतु। किस समीक्षक ने गगनेंद्र नाथ टैगोर को सर्वप्रथम घनवादी कहा था? तो डॉक्टर स्टेला क्रेमरिस ने गगनेंद्र नाथ को सर्वप्रथम घन घनवादी चित्रकार कहा था। किस बीमारी से गगनेंद्र नाथ टैगोर का 14 फरवरी 1938 ईस्वी को देहांत हो गया था? तो ये बीमारी थी पक्षघात, जिसको हार्ट अटैक भी कहा जाता है। तो पक्षघात के कारण इनका 14 फरवरी 1938 ईस्वी को देहांत हो गया था। किन पाश्चात्य कलाकारों से गगनेंद्र नाथ टैगोर की समानता की जाती है? पिकासो, ब्राक, पॉल क्ली आदि जो चित्रकार हैं इनसे गगनेंद्र नाथ की समानता की जाती है। गगनेंद्र नाथ टैगोर के किसी व्यंग चित्र का नाम बताइए। तो कानून की शक्ति नामक जो चित्र है वो गगनेंद्र नाथ टैगोर का व्यंग चित्र है। गगनेंद्र नाथ टैगोर द्वारा सिल्क पर जल रंग से बनाए गए चित्र का नाम बताइए। तो ये चित्र है इनका विलियम रोथेंस्टीन का चित्र। विलियम रोथेंस्टीन का जो चित्र था ये इन्होंने सिल्क पर जल रंग के द्वारा बनाया था। गोल्ड तथा इंडियन इंक से बने गगनेंद्र नाथ के चित्र का नाम बताइए। तो ये है इनका चित्र फेरी लैंड। फेरी लैंड को इन्होंने गोल्ड तथा इंडियन इंक के द्वारा बनाया था। गगनेंद्र नाथ टैगोर द्वारा अ क्यूबिस्ट सिटी को किस माध्यम में चित्रित किया गया था? तो इसको किया गया था जल रंग में। अ क्यूबिस्ट सिटी नामक जो चित्र था इसको इन्होंने जल रंग में चित्रित किया था। गगनेंद्र नाथ टैगोर का प्रसिद्ध चित्र वॉल रूम डांस कहाँ सुरक्षित है? तो ये National Gallery of Modern Art New Delhi में सुरक्षित है। ये जो चित्र अभी आपने देखा था यही चित्र है वॉल रूम डांस, जो कि National Gallery of Modern Art New Delhi में सुरक्षित है। नकाब ढके नाक तथा मुख, दाढ़ी सहित नारी चेहरा और स्वप्नलोक विशेषता है गगनेंद्र नाथ टैगोर की। क्या क्या विशेषताएं हैं इनकी? नकाब ढके नाक तथा मुख, दाढ़ी सहित नारी चेहरा और स्वप्न लोक, ये जो विशेषताएं हैं ये हैं गगनेंद्र नाथ की विशेषताएं। 1915 ईस्वी में चित्रित प्रतिमा विसर्जन किसका चित्र है? क्या चित्र का नाम? प्रतिमा विसर्जन। प्रतिमा विसर्जन नामक जो चित्र है वो गगनेंद्र नाथ का चित्र है और यह इन्होंने 1915 ईस्वी में चित्रित किया था। वर्ष 1925 ईस्वी में प्रसिद्ध पेंटिंग जादूगर के पेंटर हैं गगनेंद्र नाथ टैगोर। गगनेंद्र नाथ टैगोर की पेंटिंग है कौन सी? जादूगर। ये इन्होंने कब बनाई थी? 1925 ईस्वी में। गगनेंद्र नाथ टैगोर के कुछ चित्रों के नाम बताइए। तो इनके जो चित्र हैं ये हैं fairy princess, passing of the artist, university machine. कौन कौन से? Fairy princess, passing of the artist और यूनिवर्सिटी मशीन। अगले कलाकार आते हैं यामिनी रॉय। यामिनी रॉय का जो जीवन काल है वो अठारह सौ सतासी से लेकर उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी के मध्य है। इनका जन्म हुआ था अठारह सौ सतासी में और इनकी मृत्यु हुई थी उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में। जामिनी रॉय का जन्म कब और कहाँ हुआ था? तो इनका जन्म हुआ था 11 अप्रैल अठारह सौ सतासी ईस्वी को बेलियातोड़, बांकुरा जिले, पश्चिम बंगाल में। किस जगह? बेलियातोड़, बांकुरा जिला, पश्चिम बंगाल में। इन्हें यामिनी रॉय और जामिनी रॉय दोनों नामों से जाना जाता है। ये जो चित्र आप देख रहे हैं ये यामिनी रॉय का चित्र है जिसका टाइटल है माँ एवं शिशु। ये चित्र ऑयल कलर से बनाया गया है, कैनवास पर बनाया इसको बनाया गया है। यह national gallery of modern art New Delhi में सुरक्षित है। 1920 ईस्वी में इस चित्र को बनाया गया था। कौन सा चित्रकार लोक कला से प्रभावित था? तो यामिनी रॉय या कह सकते हैं जामिनी रॉय लोक कला से प्रभावित थे। कलकत्ता के कालीघाट के पट चित्रों से प्रेरणा लेने वाले चित्रकार थे यामिनी रॉय। आधुनिक चित्रकार यामिनी रॉय की चित्रकला कौन सी चित्र विधा से प्रेरित है? तो ये प्रेरित है कालीघाट के पटचित्रों से। अभी ऊपर भी आपने पढ़ा कलकत्ता के कालीघाट के पटचित्रों से प्रेरणा लेने वाले जो चित्रकार थे वो यामिनी रॉय थे। या ऐसे भी आपसे पूछ लिया जा सकता है कि आधुनिक चित्रकार यामिनी रॉय की चित्रकला कौन सी चित्र विधा से प्रेरित थी, तब भी आप कहेंगे कालीघाट के पटचित्रों से। यामिनी रॉय की पेंटिंग किस माध्यम में बनी है? तो टेम्परा माध्यम में इनकी पेंटिंग्स बनी हुई हैं। चित्रों में चटक रंगों का प्रयोग किसने किया है? यामिनी रॉय ने। यामिनी रॉय ने चित्रों में चटक रंगों का प्रयोग किया है। पटुआ चित्र कहाँ से संबंधित हैं? तो पटुआ चित्र संबंधित हैं कालीघाट से। ईशा के जीवन पर आधारित चित्र किस कलाकार ने बनाए हैं? तो यामिनी रॉय ने ईशा के जीवन पर आधारित चित्रों का निर्माण किया है। ईशा के जीवन पर आधारित चित्र यामिनी रॉय ने बनाए हैं। लोक कला परंपरा के चित्रकार हैं यामिनी रॉय, बी प्रभा, के एस कुलकर्णी।
ये तीनों ही चित्रकार लोक कला परंपरा के चित्रकार हैं। कौन कौन से? Yamini Roy, B Prabha, K S Kulkarni. Yamini Roy ने माँ और शिशु शीर्षक से कई चित्र किस माध्यम में बनाए हैं? तो इन्होंने बनाए हैं टेम्परा माध्यम में। यामिनी रॉय का ये जो माँ और शिशु नामक जो चित्र है, ये चित्र नहीं बल्कि चित्र श्रृंखला है, क्योंकि जहाँ एक चित्र होता है उसे चित्र कहा जाता है, जहाँ कई सारे चित्र बनाए जाते हैं एक ही शीर्षक से तो उसे चित्र श्रृंखला कहते हैं। 1920 ईस्वी के मध्य कैनवास पर तैल माध्यम से अंकित यामिनी रॉय का चित्र माँ एवं शिशु कहाँ सुरक्षित है? तो ये सुरक्षित है National Gallery of Modern Art, New Delhi में। उन्नीस सौ उनतीस से लेकर 1936 ईस्वी तक लाहौर के किस स्कूल में यामिनी रॉय ने सहायक निर्देशन के पद पर कार्य किया था? तो मेयो स्कूल ऑफ आर्ट्स में यामिनी रॉय ने उन्नीस सौ उनतीस से 1936 तक सहायक निर्देशक के पद पर कार्य किया था। सन 1955 ईस्वी में भारत सरकार द्वारा किस कलाकार को बतौर कलाकार पद्म भूषण सम्मान दिया गया था? तो ये दिया गया था राम यामिनी रॉय को। 1955 ईस्वी में पद्म भूषण सम्मान भारत सरकार द्वारा यामिनी रॉय को दिया गया था। महात्मा गांधी ने यामिनी रॉय को किस नाम से संबोधित किया? तो राष्ट्रवादी कलाकार के नाम से महात्मा गांधी ने यामिनी रॉय को संबोधित किया था। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आप इसको अच्छे से पढ़ लीजिए। राष्ट्रवादी कलाकार किसे कहा जाता है, ये क्वेश्चन कई बार पूछ लिया जाता है। तो राष्ट्रवादी कलाकार कहा जाता है यामिनी रॉय को। पाश्चात्य कला समीक्षकों ने यामिनी रॉय को क्या कहकर पुकारा? भारतीय कला का पैगंबर। भारतीय कला का पैगंबर किसे कहा जाता है? अगर ये पूछ लिया जाए तो आप कहेंगे यामिनी रॉय को। किसने भारतीय कला का पैगंबर कहकर यामिनी रॉय को पुकारा? तो पाश्चात्य कला समीक्षकों ने। यामिनी रॉय का चित्र रथ पर राजा और रानी किस माध्यम में बना है? तो ये बना है टेम्परा माध्यम में। चित्र है रथ पर राजा और रानी, यामिनी रॉय के द्वारा बनाया गया है टेम्परा माध्यम में। यामिनी रॉय के रेखांकन की प्रमुख विशेषताएं क्या थीं? तो सरल, गत्यात्मक, वर्तुलाकार रेखांकन जो था वो यामिनी रॉय के रेखांकन की प्रमुख विशेषताएं थीं। क्या क्या? सरल, गत्यात्मक, वर्तुलाकार रेखांकन। यामिनी रॉय ने अपना जीवन किस रूप में प्रारंभ किया था? तो फैशनेबल कलाकार के रूप में यामिनी रॉय ने अपना जीवन प्रारंभ किया था। एम एफ हुसैन के अलावा और किस भारतीय कलाकार को भारत का पिकासो कहा जाता है? तो ये कहा जाता है यामिनी रॉय को। इस क्वेश्चन को आप बहुत अच्छे से याद कर लीजिए क्योंकि इसमें कंफ्यूजन कई बार हो जाता है। अगर आपसे पूछा जाता है भारत का पिकासो किसको कहा जाता है, तो अगर ऑप्शन में यामिनी रॉय देता है और हुसैन नहीं देता है तब आप यामिनी रॉय लगा सकते हैं। अगर हुसैन देता है ऑप्शन में तब आप हुसैन ही लगाएंगे।
डिपेंड करता है कि आपके ऑप्शन किस तरीके से दिए गए हैं। हुसैन भी आंसर सही है और यामिनी रॉय भी। अमृता शेरगिल, अमृता शेरगिल का जो जीवन काल है वो 1913 से लेकर 1941 ईस्वी के मध्य रहा है। इनका जन्म हुआ था 1913 में और इनकी मृत्यु 1941 में हो गई थी। अमृता शेरगिल का जन्म कब और कहाँ हुआ था? 13 जनवरी 1913 ईस्वी में हंगरी की राजधानी बुडापेस्ट में अमृता शेरगिल का जन्म हुआ था। ये जो चित्र आप देख रहे हैं वधू का श्रृंगार नामक चित्र है, 1937 ईस्वी में अमृता शेरगिल के द्वारा बनाया गया था। अमृता शेरगिल ने कहाँ कला की शिक्षा पाई थी? तो पेरिस में अमृता शेरगिल ने कला की शिक्षा प्राप्त की थी। पेरिस में किसके निर्देशन तथा किस संस्थान से अमृता शेरगिल ने कला की शिक्षा ग्रहण की थी? तो संस्थान का नाम था इकोल तथा बोआज आर्ट और निर्देशन में की थी लूसिया साइमेन के निर्देशन में। पेरिस में अमृता शेरगिल ने कला की शिक्षा ग्रहण की थी। भारतीय कला की प्रेरणा सर्वप्रथम अमृता शेरगिल को कहाँ से मिली? तो अजंता तथा एलोरा के चित्रों से भारतीय कला की प्रेरणा अमृता शेरगिल को मिली थी। अमृता शेरगिल की माता एक हंगेरियन महिला थी। अमृता शेरगिल के चित्रों में किस भाव की झलक अधिक दिखाई देती है? तो ये भाव है विषाद। विषाद नामक भाव की अधिक झलक अमृता शेरगिल के चित्रों में दिखाई देती है। अमृता शेरगिल के कार्यों को किसने प्रोत्साहित किया था? तो जामिनी रॉय ने अमृता शेरगिल के कार्यों को अधिक प्रोत्साहित किया था। यामिनी रॉय ने अमृता शेरगिल के चित्रों को प्रोत्साहित किया था। अमृता शेरगिल भारत कब लौटी थी? तो 1934 ईस्वी में अमृता शेरगिल भारत लौटी थी। अमृता शेरगिल के पिता का नाम था उमराव सिंह शेरगिल। अमृता शेरगिल की मृत्यु किस आयु में हुई थी? तो 28 वर्ष की आयु में अमृता शेरगिल की मृत्यु हुई थी 5 दिसंबर 1941 ईस्वी को। अमृता शेरगिल की प्रसिद्ध कृति 1932 ईस्वी की young girl oil on canvas, जिसका साइज है 133 गुणा एक सेंटीमीटर, वर्तमान में National Gallery of Modern Art New Delhi में सुरक्षित है। कौन सी कृति? Young girl oil on canvas. Amrita Shergill ने अपने चित्रों की पहली प्रदर्शनी कहाँ लगाई थी? 2 फरवरी उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी को इलाहाबाद विश्वविद्यालय इलाहाबाद में अमृता शेरगिल ने अपने चित्रों की पहली प्रदर्शनी प्रदर्शित की थी। मुंबई के किस होटल में अमृता शेरगिल ने चित्रों की प्रदर्शनी की थी? तो ताज होटल में अमृता शेरगिल ने अपने चित्रों की प्रदर्शनी की थी। प्रसिद्ध तैल चित्र थ्री वुमेन किसने निर्मित किया? तो ये निर्मित किया था अमृता शेरगिल ने। चित्र का टाइटल है थ्री वुमेन, जो अमृता शेरगिल का है।
अरविंद वाकटे भारतीय संस्कृति के लेखक कौन थे? तो ये अमृता शेरगिल के चाचा थे। तो अमृता शेरगिल के चाचा थे अरविंद वेक्टे, जो कि भारतीय संस्कृति के लेखक थे। किसे अंग्रेज कवि वायरन का भारतीय संस्करण कहा जाता है? अमृता शेरगिल को अंग्रेज कवि वायरन का भारतीय संस्करण कहा जाता है। अमृता शेरगिल का विवाह हुआ था उनके चचेरे भाई, जो कि हंगेरियन थे, डॉक्टर विक्टर एगान से। अमृता शेरगिल की बहन का नाम था इंदिरा। अमृता विवान सुंदरम के रिश्ते में क्या थी? तो अमृता शेरगिल जो थी विवान सुंदरम की मौसी थी। विवान सुंदरम किस लिए प्रसिद्ध हैं? प्रतिष्ठापन के लिए विवान सुंदरम प्रसिद्ध हैं। अमृता शेरगिल मुख्य रूप से किस कलाकार से प्रभावित थी? तो पॉल गॉगिन का प्रभाव अमृता शेरगिल के चित्रों पर दिखाई देता है। अमृता शेरगिल के कुछ प्रसिद्ध चित्रों के नाम बताइए। दक्षिण भारतीय ग्रामीण बाजार जाते हुए, जो कि इन्होंने बनाया था उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में। तीन बहनें, ये बनाया था उन्नीस सौ पैंतीस ईस्वी में। पर्वतीय महिलाएं, केले बेचने वाले और ब्रह्मचारी, ये सभी चित्र अमृता शेरगिल के द्वारा बनाए गए थे। दक्षिण भारतीय ग्रामीण बाजार जाते हुए, जो कि इन्होंने बनाया था उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में। तीन बहनें उन्नीस सौ पैंतीस ईस्वी का है। पर्वतीय महिलाएं, केले बेचने वाले और ब्रह्मचारी आदि चित्र इनके द्वारा बनाए गए थे। अमृता के सर्वाधिक चित्र कहाँ सुरक्षित हैं? तो राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय नई दिल्ली में अमृता के सर्वाधिक चित्र सुरक्षित हैं। बाल वधू किसकी कृति है? अमृता शेरगिल की। अमृता शेरगिल की कृति है बाल वधू। भारतीय विषयों को पाश्चात्य शैली में किसने चित्रित किया था? अमृता शेरगिल ने। अमृता शेरगिल ने भारतीय विषयों को पाश्चात्य शैली में चित्रित किया था। अमृता शेरगिल के किस चित्र पर All India Fine Arts and Craft Society New Delhi की ओर से स्वर्ण पदक मिला था? तो भारतीय लड़कियां नामक जो चित्र था उस पर All India Fine Arts and Craft Society New Delhi की ओर से अमृता शेरगिल को स्वर्ण पदक प्रदान किया गया था। अमृता के टोर्सो नामक चित्र पर कहाँ से पुरस्कार मिला? तो ये मिला था ग्रांड सेलोन से। चित्र का टाइटल था टोर्सो, जिस पर अमृता शेरगिल को पुरस्कार मिला था ग्रांड सेलोन से। अमृता शेरगिल ने अपना स्टूडियो कहाँ बनाया था? तो अमृता स्टू अमृता शेरगिल ने अपना स्टूडियो बनाया था पेरिस में। दक्षिण भारत की यात्रा के दौरान अमृता बम्बई में किससे मिली? काल खंडालावाल से अमृता की मुलाकात हुई थी दक्षिण भारत की यात्रा के दौरान। काल खंडालावाल किस रूप में प्रसिद्ध हैं? कला इतिहासकार व अधिवक्ता के रूप में काल खंडालावाल प्रसिद्ध हैं। अमृता शेरगिल ने मई 1935 ईस्वी में इंग्लैंड के पत्रकार मुलकाम मुंगेरी से मिलने के पश्चात एक अंग्रेजी दैनिक समाचार पत्र था द कलकत्ता स्टेटमैन्स, इसके सहायक संपादक और अग्रणी लेखक के रूप में कार्य किया था। 22 नवंबर 2018 को भारत में सुदबी की पहली नीलामी में अमृता शेरगिल की कृति the little girl in blue कुल कितने रुपए में बिकी? तो ये बिकी थी अठारह दशमलव छः नौ करोड़ में। अगले कलाकार हैं रविन्द्रनाथ टैगोर। इनका जीवन काल है 1861 से लेकर 1941 ईस्वी के मध्य। 1861 में इनका जन्म हुआ था और 1941 ईस्वी में इनकी मृत्यु हुई थी। रविन्द्रनाथ टैगोर का जन्म कब और कहाँ हुआ था? तो 7 मई 1861 ईस्वी को कोलकाता के जोरासांको ठाकुरबाड़ी में इनका जन्म हुआ था। ये जो चित्र आप देख रहे हैं ये रविन्द्रनाथ टैगोर का चित्र है। इसका चित्र का शीर्षक है नृत्यरत स्त्री। रविंद्रनाथ टैगोर किसकी संतान थे? तो देवेंद्रनाथ ठाकुर इनके पिता का नाम था और शारदा देवी इनकी माता का नाम था। रविंद्रनाथ टैगोर किस रूप में प्रसिद्ध थे? विश्वविख्यात कवि, साहित्यकार एवं दार्शनिक के रूप में रविंद्रनाथ टैगोर विश्वविख्यात थे या प्रसिद्ध थे। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि कवि, साहित्यकार एवं दार्शनिक के रूप में प्रसिद्ध थे और ऑप्शन में रविन्द्रनाथ देता है, तब आप रविंद्रनाथ लगाएंगे। भारतीय साहित्य के एकमात्र नोबेल पुरस्कार विजेता हैं तो ये रविंद्रनाथ टैगोर हैं, जो भारतीय साहित्य के एकमात्र नोबेल पुरस्कार विजेता हैं। एशिया के प्रथम नोबेल पुरस्कार सम्मानित व्यक्ति हैं रविंद्रनाथ टैगोर। रविंद्रनाथ टैगोर जो है वो एशिया के प्रथम नोबेल पुरस्कार सम्मानित व्यक्ति हैं। एकमात्र कवि जिनकी दो रचनाएं दो देशों, भारत का जनगणमन और बांग्लादेश का आमार सोनार बंगला राष्ट्रगान बनी, तो ये थे रविंद्रनाथ टैगोर। रविंद्रनाथ की दो रचनाएं हैं, पहली जनगणमन जो भारत का राष्ट्रगान है और दूसरी है बांग्लादेश का राष्ट्रगान आमार सोनार बांग्ला। एक कवि चित्रकार जिसकी कर्म भूमि शांति निकेतन थी, तो ये हैं रविंद्रनाथ टैगोर। रविंद्रनाथ टैगोर की कर्म भूमि शांति निकेतन थी। प्रसिद्ध कवि रविंद्रनाथ टैगोर ने शांति निकेतन की स्थापना कब की थी? तो शांति निकेतन की स्थापना हुई थी 1901 ईस्वी में। 1901 ईस्वी में शांति निकेतन की स्थापना हुई थी। इसके साथ साथ आप एक पॉइंट और नोटिस कर लें कि रविंद्रनाथ टैगोर ने शांति निकेतन की स्थापना तो 1901 में की थी, लेकिन कला भवन की स्थापना हुई थी 1919 में। रविंद्रनाथ टैगोर ने विचित्रा क्लब की स्थापना कब और कहाँ की थी? तो 1915 ईस्वी में जोरासांको में रविंद्रनाथ टैगोर ने विचित्रा क्लब की स्थापना की थी।
शांति निकेतन में कला भवन की स्थापना रविंद्रनाथ टैगोर ने किस वर्ष की? अभी ये क्वेश्चन मैंने आपको बताया था कि शांति निकेतन की स्थापना कब हुई थी? 1901 में। लेकिन शांति निकेतन में कला भवन की स्थापना हुई थी 1919 ईस्वी में, जो कि यहाँ दिया गया है। शांति निकेतन में कला भवन की स्थापना रविन्द्रनाथ टैगोर ने 1919 ईस्वी में की थी। शांति निकेतन कहाँ स्थित है? तो वीरभूमि पश्चिम बंगाल में शांति निकेतन स्थित है। रविंद्रनाथ टैगोर को उनकी पुस्तक गीतांजलि को नोबेल पुरस्कार कब मिला था? तो रविंद्रनाथ टैगोर को नोबेल पुरस्कार मिला था गीतांजलि के लिए और ये मिला था 1913 ईस्वी में। गीतांजलि के अंग्रेजी भाषा के संस्करण के प्रकाशन का कार्य किसने किया? तो ये किया था रोथेनस्टीन ने। किसका? गीतांजलि के अंग्रेजी भाषा के संस्करण का प्रकाशन का कार्य किया था रोथेनस्टीन ने। रविंद्रनाथ टैगोर के चित्रों की प्रथम प्रदर्शनी 1930 ईस्वी में कहाँ हुई? तो ये हुई थी पेरिस में। आपसे क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जा सकता है कि रविंद्रनाथ टैगोर के चित्रों की प्रथम प्रदर्शनी कहाँ हुई, तब आप पेरिस लिखेंगे। और अगर पूछे कि रविंद्रनाथ टैगोर के चित्रों की प्रथम प्रदर्शनी कब हुई, तब आप बताएंगे 1930 ईस्वी में। रविंद्रनाथ टैगोर की कृतियों की समानता किससे की जाती है? तो ये की जाती है अभिव्यंजनावादी कलाकार नोल्डे तथा पॉल क्ली से। अभिव्यंजनावादी कलाकार नोल्डे तथा पॉल क्ली जो थे, उनके चित्रों से रविंद्रनाथ टैगोर की कृतियों की समानता की जाती है। रविंद्रनाथ टैगोर, जिन्हें भारत का प्रथम आधुनिक कलाकार माना जाता है, का आत्मचित्र यूरोपीय आधुनिक कलाकार के किस वाद से प्रभावित है? तो ये प्रभावित है अति यथार्थवाद से। रविंद्रनाथ टैगोर का जो आत्मचित्र है वो यूरोपीय आधुनिक कला के अति यथार्थवाद से प्रभावित है। आधुनिक भारत के प्रथम रचनात्मक कलाकार थे रविंद्रनाथ टैगोर। रविंद्रनाथ टैगोर जो थे वो आधुनिक भारत के प्रथम रचनात्मक कलाकार थे। रविंद्रनाथ टैगोर के चित्र शैली है, ये है आधुनिक शैली। रविंद्रनाथ टैगोर के चित्र किस प्रकार के हैं? तो आधुनिक विमूर्त शैली के चित्र रविंद्रनाथ टैगोर के हैं। प्रसिद्ध कवि रविंद्रनाथ टैगोर ने अपनी उम्र के सत्तरवें पड़ाव पर आकर किसे अपनाया था? तो चित्रकारी को सत्तरवें पड़ाव पर आकर रविंद्रनाथ टैगोर ने अपनाया था। रविंद्रनाथ टैगोर ने कितने चित्र बनाए? तो 2500 के लगभग रविंद्रनाथ टैगोर ने चित्र बनाए थे और जब वे सत्तर के सत्तरवें पड़ाव पर थे अपनी उम्र के, तब उन्होंने चित्रकारी को अपनाया था।
रविंद्रनाथ टैगोर का माध्यम था स्याही, रंगीन पेंसिल, फूलों की पंखुड़ियों से प्राप्त रंग, ड्राई पॉइंट, पेस्टल, एचिंग तथा जल रंग। क्या क्या थे? स्याही था, रंगीन पेंसिल, फूलों की पंखुड़ियों से प्राप्त जो रंग थे वो उनका माध्यम था, ड्राई पॉइंट उनका माध्यम था, पेस्टल और एचिंग तथा जल रंग ये सभी उनके माध्यम थे। 2011 में किस कलाकार के डेढ़ सौवीं जन्म शताब्दी के अवसर पर द लास्ट हार्वेस्ट नाम से एक कला प्रदर्शनी का आयोजन आर शिव के निर्देशन में हुआ? तो ये हुआ था रविंद्रनाथ टैगोर की डेढ़ सौवीं जन्म शताब्दी के अवसर पर द लास्ट हार्वेस्ट नाम से एक कला प्रदर्शनी का आयोजन किया गया था, जिसका निर्देशन किया था आर शिव ने। ये किया था 2011 में। आर शिव कौन है? तो आर शिव है एक कला इतिहासकार। रविंद्रनाथ टैगोर के प्रमुख चित्र हैं लाफिंग फेस, राजहंस, पक्षी, मशीन मैन, सफ़ेद धागे और चिड़िया। ये कुछ चित्र हैं जो रविंद्रनाथ टैगोर के प्रमुख हैं। लाफिंग फेस, राजहंस, पक्षी, मशीन मैन, सफ़ेद धागे और चिड़िया। अगले कलाकार है F N Souza. F N Souza का जो जीवन काल है वो है 1924 से लेकर 2002 ईस्वी तक। 1924 को इनका जन्म हुआ था और 2002 ईस्वी को इनकी मृत्यु हो गई थी। एफ एन सूजा का जन्म कब और कहाँ हुआ था? तो 12 अप्रैल 1924 ईस्वी को गोवा के सालीगांव में इनका जन्म हुआ था। निर्वासनाओं के चित्रण के लिए जाने जाते हैं, तो निर्वासनाओं के चित्रण के लिए जाने जाते हैं सूजा। सूजा ने कला की शिक्षा कहाँ से प्राप्त की थी? तो मुंबई के sir J J school of art से सूजा ने कला की शिक्षा प्राप्त की थी। 1942 ईस्वी के भारत छोड़ो आंदोलन में किसने सक्रियता से भाग लिया? 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन में सूजा ने सक्रियता से भाग लिया था। अपने विद्रोही स्वभाव के कारण सूजा भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी से कब जुड़े? उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में अपने विद्रोही स्वभाव के कारण सूजा भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी से जुड़े थे। वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप की स्थापना किसने की थी? तो एफ एन सूजा ने वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप की स्थापना की थी। अगर आपसे पूछा जाए प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप यानी कि पैग ग्रुप के जो संस्थापक थे वो कौन थे, तो F N Souza progressive artist group के संस्थापक थे। सूजा न्यूयॉर्क जाकर बस गए उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में।
उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में सूजा न्यूयॉर्क जाकर बस गए थे। सूजा का विवाह किससे हुआ था? तो सूजा का विवाह हुआ था मरिया से। मरिया नामक महिला से सूजा का विवाह हुआ था। वर्ड एंड लाइन पुस्तक के लेखक कौन है? तो वर्ड एंड लाइन पुस्तक के लेखक हैं सूजा। सूजा का देहांत कब हो गया था? तो 28 मार्च 2002 ईस्वी को मुंबई में सूजा का देहांत हो गया था। अगले कलाकार हैं आपके S H Raza. S H Raza का जो जीवन काल है वो है 1922 से लेकर 2016 ईस्वी के मध्य। 1922 ईस्वी को इनका जन्म हुआ था और 2016 ईस्वी को इनकी मृत्यु हो गई थी। बिंदु प्रगतिवादी समूह के किस कलाकार द्वारा बनाया गया? तो बिंदु प्रगतिवादी समूह के एस एच रजा के द्वारा बनाया गया। रजा के बिंदु प्रतीक हैं अद्वितीय ऊर्जा के। रजा जो हैं इनके बिंदु प्रतीक हैं वो हैं अद्वितीय ऊर्जा के। रजा ने वर्ष 2000 के बाद किन विषयों पर आधारित अपने चित्र बनाए थे? तो कुंडलिनी, नाग और महाभारत आदि विषयों पर रजा ने सन 2000 के बाद अपने चित्र बनाए थे। रजा के कौन से चित्र भारत के विभाजन व मुंबई के दंगों में मुसलमानों के उत्पीड़न के दौरान प्रकट होने वाले उनके दुख तथा पीड़ा को दर्शाते हैं? तो सिटी स्केप 1946 ईस्वी तथा बारामूला इन रुइंस नामक जो चित्र हैं वो भारत के विभाजन व मुंबई के दंगों में मुसलमानों के उत्पीड़न के दौरान प्रकट होने वाले उनके दुख तथा पीड़ा को दर्शाते हैं। रजा ने ब्लैक सन उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी व हॉट डे केस उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी नामक अपने चित्रों को कहाँ बनाया था? तो इन्होंने बनाया था पेरिस में। कौन-कौन से चित्र? द ब्लैक सन उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी व हॉट डे केस उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी। किस चित्रकार ने युवाओं को कला में प्रोत्साहन देने हेतु भारत में रजा फाउंडेशन की स्थापना की थी? तो ये की थी एस एच रजा ने। एस एच रजा ने रजा फाउंडेशन की स्थापना की थी युवाओं को कला में प्रोत्साहन देने हेतु भारत में। रजा का विवाह किससे हुआ था? तो इनकी पत्नी का नाम था जानीन मोंजिला। जानीन मोंजिला नामक महिला से इनका विवाह हुआ था। जानीन मोंजिला कौन थी? रजा की छात्र मित्र। छात्र मित्र थी रजा की जानीन मोंजिला, जिनसे इनका विवाह हुआ था।
ये जो चित्र आप देख रहे हैं ये एस एच रजा का चित्र है। जल रंग और गुवाचे पेंटिंग एक निजी संग्रहालय में सुरक्षित है। जानिनी मोंजिला किस रूप में प्रसिद्ध थी? तो जानिनी मोंजिला मूर्तिकार के रूप में प्रसिद्ध थी। सैयद हैदर रजा थे दृश्य चित्रकार। एस एच रजा जो थे वो दृश्य चित्रकार थे। इनका पूरा नाम था सैयद हैदर रजा। 14 जुलाई 2015 को किस भारतीय कलाकार को फ्रांस का सर्वोच्च नागरिक सम्मान लीजन ऑफ ऑनर प्रदान किया गया? तो ये प्रदान किया गया था एस एच रजा को। एस एच रजा को 14 जुलाई 2015 ईस्वी को फ्रांस का सर्वोच्च नागरिक सम्मान लीजन ऑफ ऑनर प्रदान किया गया था। रजा को पद्मश्री तथा पद्म भूषण से कब सम्मानित किया गया था? तो रजा को पद्मश्री से सम्मानित किया गया था 1981 ईस्वी में व पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था 2007 ईस्वी में। वर्ष 2013 में इस कलाकार को पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था। 2013 में पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था, 1981 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया था और 2007 में पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था। सारी चीज़ें याद रखनी है, कंफ्यूज नहीं होना। 1981 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया था, 2007 में पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था और 2013 में पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था। सौराष्ट्र किसकी प्रसिद्ध पेंटिंग है? तो सौराष्ट्र नामक जो पेंटिंग है वो रजा की पेंटिंग है। 10 जून 2010 को रजा की पेंटिंग सौराष्ट्र क्रिस्टी की नीलामी में कितने रुपए की बिकी? तो ये बिकी थी सोलह दशमलव चार दो करोड़ रुपए में। क्रिस्टी की नीलामी में 10 जून 2010 को रजा की पेंटिंग सौराष्ट्र जो थी वो बिकी थी सोलह दशमलव चार दो करोड़ रुपए में। 2014 की क्रिस्टी नीलामी में रजा की पेंटिंग लाटेरे अठारह दशमलव छः एक करोड़ में तथा चर्च एट म्यूलॉन दो दशमलव जीरो तीन करोड़ रुपए में बिकी थी। 2014 में क्रिस्टी की नीलामी में रजा की जो पेंटिंग थी लाटेरे वो अठारह दशमलव छः एक करोड़ रुपए में बिकी थी और दूसरी पेंटिंग थी चर्च एट म्यूलॉन जो दो दशमलव जीरो तीन करोड़ रुपए में बिकी थी। सूदबी ने रजा की पेंटिंग तपोवन जो 1972 में बनी थी कितने डॉलर में बेची? तो ये बेची थी एक लाख सैंतालीस हज़ार दो सौ डॉलर में। एक लाख सैंतालीस हज़ार दो सौ डॉलर में सूदबी ने रजा की पेंटिंग तपोवन को बेचा था जो उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में बनी थी। रजा का जन्म हुआ था 22 फरवरी 1922 को मध्य प्रदेश के मंडला जिले के बबरिया नामक ग्राम में। मध्य प्रदेश के मंडला जिले के बबरिया नामक ग्राम में 22 फरवरी 1922 को रजा का जन्म हुआ था।
फ्रांस का प्रिक्स डे ला क्रिटिक पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय कलाकार थे रजा। रजा जो थे वो फ्रांस का प्रिक्स डे ला क्रिटिक पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय कलाकार थे। सैयद हैदर रजा एस एच रजा द्वारा चित्रित प्रसिद्ध चित्र तृष्णा किसके द्वारा नीलाम किया गया था? तो ये किया गया था क्रिस्टी संग्रहालय के द्वारा। क्रिस्टी संग्रहालय के द्वारा तृष्णा नामक चित्र जो एस एच रजा का था नीलाम किया गया था। 23 जुलाई 2016 को चौरानवे वर्ष की उम्र में किस महान भारतीय कलाकार का निधन दिल्ली में हो गया? तो एस एच रजा का निधन हुआ था 23 जुलाई 2016 को चौरानवे वर्ष की उम्र में। रजा के कुछ अन्य प्रसिद्ध चित्र हैं। रजा के जो चित्र है वो है सेरीग्राफ, चौपाटी, राजस्थान चित्र श्रृंखला, आज कश्मीर की एक गली, पतझड़, झेलम आदि। सेरीग्राफ, चौपाटी, राजस्थान के चित्र श्रृंखला, आज कश्मीर की एक गली, पतझड़, झेलम आदि जो चित्र हैं वो रजा के प्रसिद्ध चित्र हैं। अगले आते हैं कृष्ण हवलाजी आरा। कृष्ण हवलाजी आरा, इनका जीवन काल है 1914 से लेकर 1985 ईस्वी। 1914 को इनका जन्म हुआ था, 1985 ईस्वी को इनकी मृत्यु हुई थी। के एच आरा का जन्म हुआ था 14 अप्रैल 1914 ईस्वी को बोलाराम सिकंदरा में। बोलाराम सिकंदरा में 14 अप्रैल 1914 को के एच आरा का जन्म हुआ था। ये जो पेंटिंग आप देख रहे हैं ये के एच आरा की पेंटिंग है जिसका शीर्षक है न्यूड। आरा की प्रथम कला प्रदर्शनी 1942 ईस्वी में कहाँ हुई थी? तो ये हुई थी चेतना रेस्टोरेंट मुंबई में। चेतना रेस्टोरेंट मुंबई में आरा की प्रथम कला प्रदर्शनी हुई थी जो कि हुई थी 1942 ईस्वी में। अब बात करते हैं प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप की, जिसका समय है 1947 ईस्वी। प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप को पैग ग्रुप के नाम से भी जाना जाता है। प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप पैग की स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना हुई थी 1947 ईस्वी में। प्रगतिशील समूह की स्थापना हुई थी मुंबई में। तो प्रगतिशील समूह, प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप या पैग ग्रुप, इन तीनों नाम से इसे जाना जाता है। इसकी स्थापना हुई थी मुंबई में। प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप का संस्थापक कौन था? तो अभी अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया कि प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप का संस्थापक था एफ एन सूजा।
प्रगतिवादी कलाकार समूह का घोषणा पत्र किसने लिखा था? तो एफ एन सूजा ने प्रगतिवादी कलाकार समूह का घोषणा पत्र लिखा था। पैग के सचिव का नाम बताइए। एफ एन सूजा, पैग के सचिव का नाम था एफ एन सूजा। प्रगतिवादी समूह का कौन कलाकार ईसा मसीह पर बनाए चित्रों के लिए प्रसिद्ध था? तो प्रगतिवादी समूह का जो कलाकार था एफ एन सूजा, वो ईसा मसीह के ऊपर बनाए गए चित्रों के लिए प्रसिद्ध था। प्रगतिवादी समूह का कौन सा चित्रकार पेरिस में बस गया था? तो रजा पेरिस में बस गया था। प्रगतिवादी समूह के कलाकार गायतोंडे जाने जाते थे पेंटर के रूप में। तो प्रगतिवादी समूह के जो कलाकार थे गायतोंडे, वो पेंटर के रूप में जाने जाते थे। पैग की प्रथम कला प्रदर्शनी बॉम्बे आर्ट सोसाइटी के सैलून में कब हुई थी? ये हुई थी उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को। उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को बॉम्बे आर्ट सोसाइटी के सैलून में जो प्रदर्शनी हुई थी उसका उद्घाटन किया था मुल्क राज आनंद ने। पैग ग्रुप की प्रथम कला प्रदर्शनी हुई थी उन्नीस सौ उनचास में बॉम्बे आर्ट सोसाइटी के एक सैलून में, जिसका उद्घाटन किया था मुल्क राज आनंद ने। पेशावर पाकिस्तान के में जन्मे मुल्कराज आनंद कौन थे? तो ये थे इंग्लिश साहित्यकार। पेशावर पाकिस्तान में जन्मे थे मुल्कराज आनंद, ये इंग्लिश साहित्यकार थे जिन्होंने पैग ग्रुप की प्रथम कला प्रदर्शनी जो कि उन्नीस सौ उनचास में हुई थी बॉम्बे आर्ट सोसाइटी के सैलून में, उसका उद्घाटन किया था। अनटचेबल के लेखक हैं, अनटचेबल के लेखक हैं मुल्कराज आनंद। पैग का कौन सा सदस्य मूर्तिकार था? तो सदानंद जी बाकरे जो थे वो पैग ग्रुप के सदस्य थे जो कि मूर्तिकार थे। प्रोफेसर लेग हेमन कौन थे? ऑस्ट्रेलिया के एक कलाकार थे प्रोफेसर लेग हेमन। 1944 ईस्वी में आरा को उनके किस जलरंग चित्र के लिए गवर्नर पुरस्कार प्राप्त हुआ था? मराठा बैटल नामक जलरंग माध्यम में बने चित्र के लिए 1944 ईस्वी में आरा को गवर्नर पुरस्कार प्राप्त हुआ था। आरा पैग में किस पद पर नियुक्त थे? तो आरा जो थे वो पैग ग्रुप में जनसंपर्क अधिकारी के रूप में नियुक्त थे। पैग का वह कलाकार जो आजीवन कुंवारा रहा, आरा।
आरा जो थे वो आजीवन कुंवारे रहे थे, पैग ग्रुप के इकलौते कलाकार थे। आरा की दत्तक पुत्री हैं रुखसाना पठान। दत्तक कहते हैं गोद लिए हुए को। वर्ष उन्नीस ईस्वी में आरा ने मुंबई में अपने किस चित्र श्रृंखला को प्रदर्शित किया? तो इन्होंने किया था ब्लैक न्यूड श्रृंखला को उन्नीस ईस्वी में आरा ने मुंबई में प्रदर्शित किया। आरा किस रूप में प्रसिद्ध थे? तो आरा स्थिर चित्रण तथा नग्न आकृतियों के लिए, मतलब स्टिल लाइफ और न्यूड्स के लिए प्रसिद्ध थे। आरा के प्रसिद्ध चित्र हैं, तो आरा के जो प्रसिद्ध चित्र हैं ये हैं हरा सेब, लाल मेज, चीनी बर्तन, उन्मुक्त घोड़े की सरपट दौड़, मेले से वापसी तथा लकड़हारे। हरा सेब, लाल मेज, चीनी बर्तन, उन्मुक्त घोड़े की सरपट दौड़, मेले से वापसी तथा लकड़हारे आदि जो चित्र हैं वो आरा के प्रसिद्ध चित्र हैं। अगले कलाकार हैं M F Husain. M F Husain का जीवन काल है 1915 से लेकर 2011 ईस्वी तक। 1915 को इनका जन्म हुआ था और 2011 को इनकी मृत्यु। एम एफ हुसैन का जन्म कहाँ हुआ था? तो इनका जन्म हुआ था महाराष्ट्र के सोलापुर जिले के पंढरपुर नामक कस्बे में। महाराष्ट्र के सोलापुर जिले के पंढरपुर नामक कस्बे में एम एफ हुसैन का जन्म हुआ था। एम एफ हुसैन का जन्म कब हुआ था? 17 सितंबर 1915 ईस्वी को एम एफ हुसैन का जन्म हुआ था। ये जो चित्र आप देख रहे हैं ये चित्र है एम एफ हुसैन का। इसका शीर्षक है घोड़े। चित्रकार एम एफ हुसैन का पूरा नाम है मकबूल फिदा हुसैन। प्रसिद्ध चित्र नीली रात के चित्रकार हैं हुसैन। नीली रात नामक शीर्ष शीर्षक का जो चित्र है उसके चित्रकार हैं एम एफ हुसैन। प्रसिद्ध चित्र जमीन के चित्रकार हैं एम एफ हुसैन। नीली रात तथा जमीन शीर्षक के जो चित्र हैं उनके चित्रकार हैं हुसैन। एम एफ हुसैन प्रसिद्ध हैं अपने घोड़ा चित्रों के लिए। घोड़ा चित्रों के लिए प्रसिद्ध एम एफ हुसैन हैं। लैंप और मकड़ी के बीच शीर्षक का जो चित्र है वो एम एफ हुसैन के द्वारा चित्रित किया गया था। एम एफ हुसैन के साथ बनाई किसकी पेंटिंग अनारकली जून 2007 में लंदन के नीलामी घर बोनहैम्स में एक लाख साठ हजार पौंड में नीलाम की गई थी। तो ये थी शाहरुख खान। शाहरुख खान के साथ बनाई गई एम एफ हुसैन की पेंटिंग अनारकली, जो जून 2007 में लंदन के नीलामी घर बोनहैम्स में एक लाख साठ हजार पौंड में नीलाम की गई थी।
मदर टेरेसा सीरीज किसकी रचना है? तो ये है एम एफ हुसैन की। मदर टेरेसा कैनवास पर बनी चित्रों की एक श्रृंखला है जो उन्नीस सौ उनासी ईस्वी में मकबूल फिदा हुसैन ने चित्रित किया था। यह चित्र वर्तमान में कहाँ संग्रहित है? राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय नई दिल्ली में। राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय नई दिल्ली में मदर टेरेसा चित्र सीरीज या चित्र श्रृंखला संग्रहित है। एम एफ हुसैन को किस कलाधारा के लिए प्रमुख रूप से जाना जाता है? तो एम एफ हुसैन को समकालीन कला के लिए प्रमुख रूप से जाना जाता है। देवलालीकर से हुसैन ने कहाँ पेंटिंग की शिक्षा ग्रहण की थी? तो इंदौर में देवलालीकर से हुसैन ने पेंटिंग की शिक्षा ग्रहण की थी। किस कलाकार ने अपने कैरियर को सिनेमा पोस्टर और कटआउट पेंटर के रूप में आरंभ किया था? तो एम एफ हुसैन ने अपने कैरियर को सिनेमा पोस्टर और कटआउट पेंटर के रूप में आरंभ किया था। भारत ने एकमात्र कलाकार जिनके चित्र पिकासो के साथ प्रदर्शित हुए थे तो वो हैं मकबूल फिदा हुसैन। मकबूल फिदा हुसैन के चित्र पिकासो के साथ प्रदर्शित हुए थे। भारत के किस कलाकार को पिकासो के बराबर माना जाता है? तो ये भी है मकबूल फिदा हुसैन। मकबूल फिदा हुसैन को पिकासो के बराबर माना जाता है। 1955 ईस्वी में ललित कला अकादमी नई दिल्ली का प्रथम पुरस्कार किसे मिला? एम एफ हुसैन को। एम एफ हुसैन को 1955 ईस्वी में ललित कला अकादमी का नई दिल्ली प्रथम पुरस्कार मिला था। एम एफ हुसैन को पद्मश्री, पद्म भूषण तथा पद्म विभूषण पुरस्कार कब मिला? एम एफ हुसैन को पद्मश्री मिला था 1966 ईस्वी में, पद्म भूषण मिला था 1973 ईस्वी में और पद्म विभूषण मिला था उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में। एक बार फिर से रिवाइज कर लीजिए, पद्मश्री मिला था उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में, पद्म भूषण मिला था उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में और पद्म विभूषण मिला था उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में। भारत माता किसने चित्रित किया? तो भारत माता कई लोगों ने यानी कि कई चित्रकारों ने चित्रित किया है। एक अवनींद्रनाथ टैगोर का चित्र भी है भारत माता, और जो सर्वाधिक विवादित चित्र है भारत माता वो एम एफ हुसैन का है। हुसैन की सबसे विवादित कृति थी भारत माता। मदर इंडिया जो शीर्षक की कृति थी हुसैन की, वो सर्वाधिक विवादित थी। हुसैन की पेंटिंग भारत माता का माध्यम है एक्रिलिक ऑन कैनवास। हुसैन की सर्वविवादित पेंटिंग नग्न भारत माता किस रंग में निर्मित है? तो ये गुलाबी रंग में निर्मित है। ध्यान रखिए, गुलाबी रंग में निर्मित है। एक्रिलिक ऑन कैनवास इसका माध्यम है और पेंटिंग है भारत माता, जिसमें भारत माता को नग्न रूप में दिखाया गया है।
बीसवीं सदी के सबसे प्रसिद्ध और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मान्यता प्राप्त प्रथम भारतीय कलाकार कौन थे? तो ये थे M F Husain. M F Husain जो थे वो बीसवीं शताब्दी के सबसे प्रसिद्ध और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मान्यता प्राप्त प्रथम भारतीय कलाकार थे। Mohandas Karamchand Gandhi, Mother Teresa, Ramayan, Mahabharat, British Raj किसने चित्रित किए? तो ये जो चित्र थे ये एम एफ हुसैन के प्रसिद्ध चित्र थे। Mohandas Karamchand Gandhi, Mother Teresa, Ramayan, Mahabharat, British Raj. 1950 ईस्वी में हुसैन के चित्रों की पहली एकल प्रदर्शनी कहाँ आयोजित हुई? तो ये आयोजित हुई थी जहांगीर कला दीर्घा मुंबई में। जहांगीर कला दीर्घा मुंबई में 1950 ईस्वी में हुसैन के चित्रों की पहली एकल प्रदर्शनी आयोजित हुई थी। अपने रामायण व महाभारत पर आधारित चित्रों की श्रृंखला के लिए विश्वविख्यात हैं M F Husain. M F Husain जो हैं अपनी रामायण व महाभारत पर आधारित चित्रों की श्रृंखला के लिए विश्वविख्यात हैं। विदेश में एम एफ हुसैन के चित्रों की प्रथम एकल प्रदर्शनी कब और कहाँ हुई? उन्नीस सौ बावन ईस्वी में ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में हुसैन के चित्रों की एकल प्रदर्शनी हुई थी। सन 1971 ईस्वी में किस भारतीय चित्रकार के महाभारत पर आधारित 30 चित्र साओ पाउलो ब्राजील में पिकासो के चित्रों के साथ प्रदर्शित हुए? तो ये हुए थे एम एफ हुसैन के। एम एफ हुसैन के सन 1971 ईस्वी में महाभारत पर आधारित 30 चित्र साओ पाउलो ब्राजील में पिकासो के साथ प्रदर्शित हुए थे। किस कलाकार की कृतियों को प्रसिद्ध परमाणु वैज्ञानिक स्वर्गीय होमी जहांगीर भाभा ने खरीदा था? तो ये थे M F Husain. M F Husain की कृतियों को प्रसिद्ध परमाणु वैज्ञानिक स्वर्गीय होमी जहांगीर भाभा ने खरीदा था। किस प्रसिद्ध कलाकार ने अपनी एक अमूल्य कृति नाट्यकर्मी सफदर हाशमी की यादगार में हाशमी ट्रस्ट को भेंट की थी? तो एम एफ हुसैन ने अपनी एक अमूल्य कृति नाट्यकर्मी सफदर हाशमी की यादगार में हाशमी ट्रस्ट को भेंट कर दी थी। सफदर हाशमी कौन थे? तो सफदर हाशमी प्रख्यात नाट्यकर्मी थे। हुसैन शैली की विशेषता थी मोटी रेखाओं में घिरी आकृतियां। मोटी रेखाओं में घिरी आकृतियां हुसैन शैली की विशेषताएं थी। हुसैन पर किस वाद का प्रभाव था? तो घनवाद का प्रभाव हुसैन के चित्रों पर देखा जाता है।
हुसैन के चित्रों को पिकासो, ग्रिस व ग्लेयर जैसे यूरोपीय चित्रकारों का प्रभाव था। इसके अलावा किस शैली का प्रभाव था? तो वशौली शैली का प्रभाव हुसैन के चित्रों पर देखने को मिलता है। उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में एम एफ हुसैन द्वारा निर्मित पहली film through the eyes of a painter, चित्रकार की दृष्टि से, को बर्लिन इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में कौन सा पुरस्कार प्राप्त हुआ था? तो ये था गोल्डन बियर स्वर्ण भालू पुरस्कार। गोल्डन बियर पुरस्कार उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में एम एफ हुसैन द्वारा निर्मित पहली film through the eyes of painter को बर्लिन इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में पुरस्कार दिया गया था। हुसैन ने वर्ष 2000 में गजगामिनी नामक फिल्म किसके ऊपर बनाई? तो ये बनाई थी माधुरी दीक्षित के ऊपर। माधुरी दीक्षित के ऊपर हुसैन ने वर्ष 2000 में गजगामिनी नामक एक फिल्म बनाई थी। हुसैन की फिल्म गजगामिनी में किन किन कलाकारों ने अभिनय किया है? तो माधुरी दीक्षित, शाहरुख खान और नसीरुद्दीन शाह ने गजगामिनी नामक जो फिल्म है उसमें अभिनय किया है। फिल्म मोहब्बतें के एक दृश्य में किसे फिल्माया गया है? तो एम एफ हुसैन को फिल्म मोहब्बतें के एक दृश्य में फिल्माया गया है। वर्ष 2004 में हुसैन ने अपने कलाकार पुत्र उवैस हुसैन के साथ कौन सी फिल्म बनाई थी? तो ये फिल्म थी Meenakshi a tale of three cities. Meenakshi a tale of three cities वर्ष 2004 में हुसैन ने अपने कलाकार पुत्र उवैस के साथ मिलकर बनाई थी। Meenakshi a tale of three cities film किस पर आधारित थी? तो ये फिल्म आधारित थी तब्बू पर। भारत में अब तक के सबसे विवादित कलाकार हैं M F Husain. M F Husain जो हैं वो भारत के अब तक के सबसे विवादित कलाकार हैं। हुसैन ने कतर की नागरिकता कब ग्रहण की थी? 2010 ईस्वी में हुसैन ने कतर की नागरिकता ग्रहण कर ली थी। भारत के प्रसिद्ध मूर्तिकार, तो भारत के प्रसिद्ध मूर्तिकार हैं देवी प्रसाद राय चौधरी, रामकिंकर बैज, शंखो चौधरी, धनराज भगत, प्रदोष दास गुप्त, पीलू पोचखनवाला, सुधीर रंजन खास्तगीर, चिंतामणि कर, अमरनाथ सहगल, मीरा मुखर्जी, पिराजी सागरा, राघव कनेरिया, नागजी पटेल, पीवी जानकीराम, राम वी सुतार। एक बार रिवाइज कर लेते हैं। देवी प्रसाद राय चौधरी, राम किंकर बैज, शंखो चौधरी, धनराज भगत, प्रदोष दास गुप्त, पीलू पोचखनवाला, सुधीर रंजन खास्तगीर, चिंतामणि कर, अमरनाथ सहगल, मीरा मुखर्जी, पिराजी सागरा, राघव कनेरिया, नागजी पटेल, पीवी जानकीराम और राम वी सुतार, ये सभी भारत के प्रसिद्ध मूर्तिकार हैं।
Jordan Royal Islamic Strategic Studies Centre ने 2010 ईस्वी में हुसैन को 500 सबसे प्रभावशाली मुसलमानों में से एक माना था। 9 जून 2011 को पचानवे वर्ष की आयु में एम एफ हुसैन की मृत्यु कहाँ हो गई? तो ये हुई थी लंदन में ब्राम्पटन अस्पताल में। हुसैन को मृत्युपरांत कहाँ दफनाया गया? तो इन्हें दफनाया गया था ब्रुकवुड कब्रिस्तान लंदन में। ब्रुकवुड कब्रिस्तान लंदन में हुसैन को हुसैन को मरणोपरांत दफनाया गया था। अगले जो मूर्तिकार हैं ये हैं राम किंकर बैज। 1906 से लेकर 1980 ईस्वी इनका जीवन काल है। 1906 में इनका जन्म हुआ था, 1980 में इनकी मृत्यु हो गई थी। प्रसिद्ध मूर्तिकार रामकिंकर बैज का जन्म कब और कहाँ हुआ था? तो 20 मई 1906 ईस्वी को पश्चिम बंगाल के बांकुरा शहर में रामकिंकर बैज का जन्म हुआ था। ये जो चित्र आप, ये जो मूर्ति देख रहे हैं शिल्प, ये संथाल परिवार नामक मूर्ति शिल्प है जो शांति निकेतन प्रांगण में स्थित है। रामकिंकर बैज द्वारा बनाई गई है। रामकिंकर बैज ने कला की शिक्षा किससे व किस कला संस्थान से प्राप्त की? तो नंदलाल बोस के सानिध्य में शांति निकेतन से रामकिंकर बैज ने कला की शिक्षा प्राप्त की थी। रामकिंकर बैज थे तो रामकिंकर बैज थे एक प्रसिद्ध मूर्तिकार। किसको आधुनिक भारतीय मूर्तिकला का जनक माना जाता है? तो ये माना जाता है रामकिंकर बैज को। रामकिंकर बैज को भारतीय आधुनिक मूर्तिकला का जनक माना जाता है। रामकिंकर बैज को किस रूप में जाना जाता है? तो रामकिंकर बैज को मूर्तिकार के रूप में जाना जाता है। रामकिंकर बैज ने अपनी मूर्तियों को किस माध्यम में बनाया था? तो रामकिंकर बैज की मूर्तियों का माध्यम था बालू, सीमेंट, कंक्रीट तथा मिट्टी। बालू, सीमेंट, कंक्रीट तथा मिट्टी रामकिंकर बैज की मूर्तियों का माध्यम था। मूर्तिकार रामकिंकर बैज के जीवन पर आधारित एक फिल्म रामकिंकर बैज शीर्षक से 1975 ईस्वी में किसने बनाई थी? तो ये बनाई थी ऋत्विक घटक ने। ये क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है और इम्पोर्टेंट है, ध्यान से पढ़ लीजिए। मूर्तिकार रामकिंकर बैज के जीवन पर आधारित एक फिल्म रामकिंकर बैज शीर्षक से 1975 ईस्वी में ऋत्विक घटक ने बनाई थी। रामकिंकर बैज के मूर्ति शिल्पों पर किस वाद का प्रभाव था? तो रामकिंकर बैज के मूर्ति शिल्पों पर अभिव्यंजनावाद का प्रभाव देखने को मिलता है। रामकिंकर बैज के व्यक्तित्व व कृतित्व पर एक उपन्यास देखी नाई फिरे मुड़कर नहीं देखा किसने लिखा? तो रामकिंकर बैज के व्यक्तित्व पर एक उपन्यास लिखा देखी नाई फिरे। ये बंगला के प्रसिद्ध उपन्यासकार थे समरेश बसु। समरेश बसु ने एक उपन्यास लिखा था रामकिंकर बैज के व्यक्तित्व पर आधारित। इसका शीर्षक था देखी नाय फिरे। वर्ष उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में निर्मित रामकिंकर बैज की पहली अमूर्त मूर्ति का शीर्षक क्या था? तो इनकी जो पहली अमूर्त मूर्ति थी इसका शीर्षक था लैंप स्टैंड। लैंप स्टैंड नामक अमूर्त मूर्ति शिल्प उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में रामकिंकर बैज के द्वारा बनाया गया था। 1938 ईस्वी में रामकिंकर बैज द्वारा निर्मित संथाल परिवार वर्तमान में कहाँ सुरक्षित है? तो ये सुरक्षित है कला भवन शांति निकेतन के प्रांगण में। संथाल परिवार नामक जो कला शिल्प है इनका 1938 ईस्वी में इन्होंने बनाया था। यह कला भवन शांति निकेतन के प्रांगण में स्थित है। राम किंकर बैज द्वारा निर्मित 427 सेंटीमीटर ऊंची प्रसिद्ध मूर्ति संथाल परिवार किस माध्यम में है? तो ये है सीमेंट तथा कंक्रीट माध्यम में। राम किंकर बैज द्वारा निर्मित यक्ष यक्षिणी की 24 फीट ऊंची पत्थर की दो मूर्तियां वर्तमान में कहाँ सुरक्षित हैं? तो ये सुरक्षित हैं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया नई दिल्ली के प्रांगण में। अगर पूछा जाए कि रामकिंकर बैज की संथाल परिवार जो शिल्प है, मूर्ति शिल्प, वे कहाँ सुरक्षित है? तो ये सुरक्षित है कला भवन शांति निकेतन के प्रांगण में। और अगर पूछा जाए कि यक्ष यक्षिणी की 24 फीट ऊंची दो मूर्तियां कहाँ सुरक्षित हैं, तो ये रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया नई दिल्ली के मुख्य द्वार पर सुरक्षित हैं। राम किंकर बैज ने यक्ष यक्षिणी की मूर्ति के माध्यम से क्या दर्शाया है? तो कृषि के माध्यम से समृद्धि राम किंकर बैज ने यक्ष यक्षिणी की मूर्ति के माध्यम से दर्शाई है। राम किंकर बैज ने संथाल परिवार, जिसका निर्माण कंक्रीट व सीमेंट से किया गया था, उसे कांसे के ढांचे में किसने ढाला? स्वयं राम किंकर बैज ने। राम किंकर बैज ने अपना जो मूर्ति शिल्प था संथाल परिवार, उसका निर्माण किया था कंक्रीट व सीमेंट से, उसे कांसे के ढांचे में ढाला था। राम किंकर बैज ने सर्वप्रथम संथाल परिवार या संथाल फैमिली को किस माध्यम में बनाया था? तो ये बनाया था मृण्मयी माध्यम में। दिल्ली की चित्र प्रदर्शनी में रामकिंकर बैज के किस चित्र ने उन्हें स्वर्ण पदक दिलाया था? तो ये था सीता एक्साइल। अगले आपके कलाकार हैं प्रदोष दास गुप्ता। इनका जो जीवन काल है वो है 1912 से 2006 ईस्वी के मध्य। इनका जन्म हुआ था 2012 में, इनकी मृत्यु हुई थी 2006 में।
प्रख्यात मूर्तिकार प्रदोष दास गुप्ता का जन्म कब और कहाँ हुआ था? तो 1912 ईस्वी में ढाका में, वर्तमान बांग्लादेश की राजधानी में इनका जन्म हुआ था। आइए कलकत्ता ग्रुप के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं, जो यहाँ इस कॉलम में दिया हुआ है। कलकत्ता ग्रुप तैतालीस, उन्नीस सौ तैंतालीस ईस्वी में इसकी स्थापना हुई थी। भारत में यथार्थ में आधुनिक कलाकारों का सर्वप्रथम ग्रुप था कलकत्ता ग्रुप। कलकत्ता ग्रुप जो था भारत में यथार्थ आधुनिक कलाकारों का सर्वप्रथम ग्रुप था। कलकत्ता ग्रुप 43 की स्थापना किसने और कब की थी? तो मूर्तिकार प्रदोष दास गुप्ता ने 1943 ईस्वी में कलकत्ता ग्रुप की स्थापना की थी। तो इसके संस्थापक कौन थे? मूर्तिकार प्रदोष दास गुप्त कलकत्ता ग्रुप 43 के संस्थापक थे। कलकत्ता ग्रुप 43 की स्थापना कहाँ हुई थी? तो ये कलकत्ता में ही हुई थी। बंगाल दुर्भिक्ष के समय कौन सा ग्रुप स्थापित हुआ था? तो ये हुआ था कलकत्ता ग्रुप 43। कलकत्ता ग्रुप 43 बंगाल दुर्भिक्ष के समय स्थापित हुआ था। कलकत्ता ग्रुप में कुल कितने कलाकार थे? तो कुल आठ कलाकार कलकत्ता ग्रुप के अंतर्गत आते हैं। प्रदोष दास गुप्ता, सुभो टैगोर, गोपाल घोष, नीरद मजूमदार, हेमंत मिश्र, परितोष सेन, रथिन मित्रा, जैनुअल आबेदीन। ये जो कलाकार हैं, ये आठों कलाकार कलकत्ता ग्रुप के कलाकार हैं। एक बार रिवाइज कर लेते हैं। प्रदोष दास गुप्ता, सुभो टैगोर, गोपाल घोष, नीरद मजूमदार, हेमंत मिश्र, परितोष सेन, रथिन मित्रा और जैनुअल आबिदीन। कलकत्ता ग्रुप की पथ जो प्रथम प्रदर्शनी थी वो मिसेज कैसी के प्रयत्नों से कब और कहाँ आयोजित की गई थी? तो ये 1944 ईस्वी में मुंबई में आयोजित की गई थी। कलकत्ता ग्रुप की दूसरी प्रदर्शनी कब और कहाँ आयोजित की गई थी? तो ये 1945 ईस्वी में मुंबई में ही आयोजित की गई थी। कलकत्ता ग्रुप की तीसरी व अंतिम प्रदर्शनी कब और कहाँ आयोजित की गई थी? तो ये 1950 ईस्वी में प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप मुंबई उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में स्थापित के साथ मुंबई में आयोजित की गई थी। तो तीनों ही प्रदर्शनियों का क्रम इस प्रकार है। 1944 में पहली प्रदर्शनी लगी थी, 1945 में दूसरी प्रदर्शनी लगी थी और 1950 में तीसरी प्रदर्शनी लगी थी। तीनों ही प्रदर्शनियां मुंबई में लगी थी। अंतिम और तीसरी जो प्रदर्शनी थी वो प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप के सदस्यों के साथ स्थापित की गई थी और मुंबई में ही ये भी लगी थी। प्रदोष दास गुप्ता ने मूर्ति कला की शिक्षा कहाँ से प्राप्त की? आरंभ में कलकत्ता में हिरण्यम राय चौधरी से, तत्पश्चात चेन्नई में देवी प्रसाद राय चौधरी के निर्देशन में प्रदोष दास गुप्ता ने मूर्ति कला की शिक्षा प्राप्त की थी। पहले हिरण्यम राय चौधरी से प्राप्त की थी और उसके बाद देवी प्रसाद राय चौधरी से प्राप्त की थी। हिरण्यम राय चौधरी से कलकत्ता में प्राप्त की थी, इसके पश्चात चेन्नई में देव, देवी प्रसाद राय चौधरी से इन्होंने मूर्ति कला की शिक्षा जो है वो प्राप्त की थी। बंगाल स्कूल की रूढ़िबद्ध परंपरा के विरुद्ध किसने वर्ष 1943 ईस्वी में कलकत्ता ग्रुप की स्थापना की थी? तो प्रदोष दास गुप्त ने वर्ष 1943 ईस्वी में कलकत्ता ग्रुप की स्थापना की थी। किसके विरुद्ध? रूढ़िबद्ध परंपराओं के विरुद्ध। प्रदोष दास गुप्त ने अपने शिल्पों को अधिकांश किस माध्यम में बनाया है? तो कांसा, प्रस्तर, टेराकोटा आदि माध्यमों में प्रदोष दास गुप्त ने अपने शिल्पों को बनाया है। कांसा, प्रस्तर और टेराकोटा ये हैं प्रदोष दास गुप्त के शिल्पों का माध्यम। प्रदोष दास गुप्त के जो प्रमुख शिल्प हैं वो है माँ की गोद में, सीमेंट में बना हुआ है, जय हिंद कांस्य में बना हुआ है, कंडोलेंस कांस्य, सन बाथिंग कांस्य और एग ब्राइट। इनके जो प्रमुख शिल्प हैं वो है माँ की गोद, जय हिंद, कंडोलेंस, सन बाथिंग और एग ब्राइड। अगले आपके कलाकार हैं गोपाल घोष। इनका जीवन काल है 1913 से लेकर 1980 ईस्वी के मध्य। इनका जन्म हुआ था 1913 में और इनकी मृत्यु हुई थी 1980 ईस्वी में। गोपाल घोष का जन्म कब और कहाँ हुआ था? तो 1913 ईस्वी में कलकत्ता, पश्चिम बंगाल में इनका जन्म हुआ था। ये जो चित्र आप देख रहे हैं ये गोपाल घोष के द्वारा बनाया गया चित्र है। इसका शीर्षक है लैंडस्केप। गोपाल घोष ने वर्ष 1935 ईस्वी में government college of arts and craft Jaipur से पेंटिंग में डिप्लोमा प्राप्त करने के पश्चात government college of art and craft Chennai में किसके निर्देशन में कला की शिक्षा प्राप्त की? तो ये थे देवी प्रसाद राय चौधरी। देवी प्रसाद राय चौधरी के निर्देशन में इन्होंने चेन्नई में कला की शिक्षा प्राप्त की थी। इसके पूर्व इन्होंने government college of art and craft Jaipur से पेंटिंग में डिप्लोमा किया था। भारतीय आधुनिक दृश्य चित्रण के जन्मदाता गोपाल घोष को माना जाता है। भारत में आधुनिक लैंडस्केप पेंटिंग के जन्मदाता गोपाल घोष को माना जाता है। कलकत्ता ग्रुप के बोहेमियन कलाकार थे गोपाल घोष। गोपाल घोष जो थे वो कलकत्ता ग्रुप के बोहेमियन कलाकार थे। ये तीनों ही पॉइंट इंपॉर्टेंट हैं, एक बार फिर से रिवाइज कर लीजिए। भारत में आधुनिक दृश्य चित्रण के जन्मदाता माने जाते हैं गोपाल घोष, या ऐसे पूछ ले भारत में आधुनिक लैंडस्केप पेंटिंग के जन्मदाता हैं गोपाल घोष। कलकत्ता ग्रुप के बोहेमियन कलाकार थे गोपाल घोष। अगले आपके कलाकार आते हैं हेमंत मिश्र। इनका जीवन काल है 1917 से लेकर 2009 ईस्वी के मध्य। 1917 में इनका जन्म हुआ था और 2009 में इनकी मृत्यु हुई थी। हेमंत मिश्र का जन्म कब और कहाँ हुआ था? तो इनका जन्म हुआ था 13 अक्टूबर 1917 ईस्वी को शिवसागर, असम में।
शिव सागर असम में इनका जन्म हुआ था। हेमंत मिश्र कलकत्ता ग्रुप के सदस्य चुने गए 1950 ईस्वी में। 1950 ईस्वी में हेमंत मिश्र को कलकत्ता ग्रुप के सदस्य चुना गया। हेमंत मिश्र की कला पर किस कलावाद का प्रभाव था? तो अति यथार्थवाद का प्रभाव हेमंत मिश्र की कला पर देखने को मिलता है। हेमंत मिश्र की कला पर किन यूरोपीय कलाकारों का प्रभाव था? तो डाली और अर्नस्ट हैकल का प्रभाव हेमंत मिश्र की कला पर देखने को मिलता है। हेमंत मिश्र के कुछ प्रसिद्ध चित्र हैं primitive air, verse on fire, echo of a song तथा द परसुइंग द फेडिंग इत्यादि चित्र हेमंत मिश्र के प्रसिद्ध चित्र हैं। ये जो चित्र हैं इन्हें एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं। Primitive air, verse on fire, echo of a song तथा द परसुइंग द फेडिंग इत्यादि चित्र हेमंत मिश्र के हैं। हेमंत मिश्र की जो पुस्तकें हैं वो है भारतीय चित्रकला, जो कि 1978 ईस्वी में लिखी गई थी, रूपार अंतरत रूप जो इन्होंने लिखी थी 1990 ईस्वी में, तथा दिखो लुइट अरुसागर, ये जो पुस्तकें हैं ये पुस्तकें हेमंत मिश्र द्वारा लिखी गई हैं। भारतीय चित्रकला 1978 ईस्वी में इन्होंने लिखी थी, रूपार अंतरत रूप 1990 ईस्वी में इन्होंने लिखी थी तथा दिखो लुइट अरुसागर, ये जो पुस्तकें हैं ये पुस्तकें हैं हेमंत मिश्र की। अगले आपके कलाकार हैं नीरद मजूमदार। नीरद मजूमदार का जीवन काल है 1916 से 1982 ईस्वी के मध्य। 1916 में इनका जन्म हुआ था, 1982 ईस्वी में इनकी मृत्यु हुई थी। नीरद मजूमदार का जन्म कब और कहाँ हुआ था? 11 मई 1916 को कलकत्ता में इनका जन्म हुआ था। प्रसिद्ध बंगाली उपन्यासकार कमल कुमार मजूमदार के छोटे भाई थे नीरद मजूमदार। नीरद मजूमदार के बड़े भाई थे कमल कुमार मजूमदार। नीरद मजूमदार की छोटी बहन सानू लाहिरी की प्रसिद्धि किस रूप में है? तो सानू लाहिरी चित्रकार व कला शिक्षिका के रूप में प्रसिद्ध थी। भारत की सर्वप्रथम व प्रमुख महिला पब्लिक आर्टिस्ट थी सानू लाहिरी। सानू लाहिरी जो थी वो प्रमुख महिला पब्लिक आर्टिस्ट थी। जो चित्र आप देख रहे हैं ये बीसी सान्याल के द्वारा बनाया हुआ चित्र है। इसका शीर्षक है शिव की मुखाकृति। किस कलाकार को कला का सम्राट या grand old man of the art कहा जाता है? तो बीसी सान्याल को ही grand old man of the art की संज्ञा दी जाती है। इन्हें कम, कला का सम्राट के नाम से जाना जाता है। क्या क्या कहा जाता है बीसी सान्याल को? कला का सम्राट या ग्रैंड ओल्ड मैन। किस कलाकार ने अपने जीवन के दौरान भारतीय उपमहाद्वीप को तीन बार 1905, 1947 और 1971 ईस्वी में विभाजित होते देखा? बीसी सान्याल ने। बीसी सान्याल ने अपने जीवन के दौरान भारतीय उपमहाद्वीप को तीन बार 1905, 1947 और 1971 ईस्वी में विभाजित होते देखा था। विश्व की सबसे ऊंची सार्वजनिक कला पब्लिक आर्ट का उदाहरण है द स्पीयर ऑफ डबलिन या monument of light. Monument of light या द स्पीयर ऑफ डबलिन जो है वो विश्व की सबसे ऊंची सार्वजनिक कला का उदाहरण है। किसने अपने चित्रों में देवनागरी लिपि का प्रयोग किया था? तो नीरद मजूमदार ने अपने चित्रों में देवनागरी लिपि का प्रयोग किया था। किस कलाकार ने आकृतियों के साथ चिन्हों व अक्षरों को अपने चित्रों में संयोजित किया था? तो नीरद मजूमदार ने चिन्हों व अक्षरों को अपने चित्रों में संयोजित किया था। अगले जो आपके चित्रकार हैं वो हैं भावेश सान्याल। भावेश सान्याल का जीवन काल है 1902 से 2003 ईस्वी के मध्य। भावेश सान्याल का जन्म हुआ था 1902 में और इनकी मृत्यु हुई थी 1903 में। बीसी सान्याल का जन्म कब और कहाँ हुआ था? तो 22 अप्रैल 1902 ईस्वी को धुबरी असम में इनका जन्म हुआ था। कहाँ हुआ था? धुबरी असम में बीसी सान्याल का जन्म हुआ था। बीसी सान्याल ने कला की शिक्षा कहाँ से प्राप्त की? तो government college of art and craft Calcutta में पर्सी ब्राउन व जेपी गांगुली के निर्देशन में बीसी सान्याल ने कला की शिक्षा प्राप्त की थी। किसके निर्देशन में? जेपी गांगुली व पर्सी ब्राउन के निर्देशन में government college of art and craft Calcutta में बीसी सान्याल ने कला की शिक्षा प्राप्त की थी। उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में लाहौर में लाला लाजपत राय की अवाक्ष प्रतिमा, जिसको वर्स्ट साइज मूर्ति भी कहा जाता है, किसने बनाई? तो ये बनाई थी बीसी सान्याल ने। बीसी सान्याल ने उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में लाहौर में लाला लाजपत राय की अवाक्ष प्रतिमा बनाई थी। उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में लाहौर कॉलेज ऑफ आर्ट की स्थापना किसने की थी? तो ये की थी बीसी सान्याल ने। आपसे पूछा जाए कि लाहौर कॉलेज ऑफ आर्ट की स्थापना किसने की थी? तो बीसी सान्याल ने। लाहौर कॉलेज ऑफ आर्ट की स्थापना कब हुई थी? तो उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में लाहौर कॉलेज ऑफ आर्ट की स्थापना बीसी सान्याल ने की थी। भारत विभाजन के पश्चात बीसी सान्याल अपनी पत्नी स्नेहलता व अपनी बेटी अम्बा सान्याल के साथ दिल्ली आ गए थे। इनकी जो पत्नी थी स्नेहलता, वे गज़ल गायिका व रंगकर्मी थी। इनकी जो पुत्री थी अम्बा सान्याल, वो प्रसिद्ध कॉस्ट्यूम डिज़ाइनर थी, जिन्हें 2008 में संगीत नाटक अकादमी का अवार्ड रंगमंच सज्जा के लिए दिया गया था। इनके साथ ये दिल्ली आ गए थे। सान्याल ने अपना स्टूडियो कहाँ खोला था? नई दिल्ली स्थित गोल मार्केट में। सान्याल ने अपना स्टूडियो नई दिल्ली गोल मार्केट में खोला था।
नई दिल्ली में गैलरी 26 की स्थापना किसने की थी? तो ये की थी बीसी सान्याल ने। बीसी सान्याल ने गैलरी 26 की स्थापना की थी दिल्ली में। 25 मई उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को नई दिल्ली में दिल्ली शिल्पी चक्र की स्थापना किसने की थी? बीसी सान्याल ने। दिल्ली शिल्पी चक्र जो ग्रुप था उसकी स्थापना की थी बीसी सान्याल ने। बीसी सान्याल को पद्म भूषण से कब सम्मानित किया गया था? तो बीसी सान्याल को पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में। दृश्य कला में भारत का सर्वोच्च पुरस्कार Lalit Kala Akademi fellowship for life time BC Sanyal को कब दिया गया था? दृश्य कला के में भारत का सर्वोच्च पुरस्कार Lalit Kala Akademi fellowship for life time BC Sanyal को दिया गया था 1980 ईस्वी में। उन्नीस सौ सतानवे ईस्वी में बनी film dance of the wind में किस कलाकार ने अभिनय किया था? बीसी सान्याल ने। बीसी सान्याल ने उन्नीस सौ सतानवे ईस्वी में बनी film dance of the wind में अभिनय किया था। उन्नीस सौ अठानवे में बीसी सान्याल की आत्मकथा द वर्टिकल वुमेन किसके द्वारा प्रकाशित किया गया था? तो ये किया गया था ललित कला अकादमी नई दिल्ली के द्वारा। उन्नीस सौ अठानवे में बीसी सान्याल की आत्मकथा द वर्टिकल वुमेन प्रकाशित की गई थी। सान्याल का निधन कब और कहाँ हुआ था? तो 9 अगस्त 2003 को 102 वर्ष की उम्र में दिल्ली में सान्याल का निधन हुआ था। आपसे क्वेश्चन ये भी पूछ लिया जाता है कि 102 वर्ष की उम्र में किस कलाकार का निधन हुआ था? तो ये थे बीसी सान्याल। बीसी सान्याल थे चित्रकार, तत्पश्चात मूर्तिकार। प्रमुख रूप से चित्रकार के रूप में इन्हें जाना जाता था, इसके पश्चात मूर्तिकार के रूप में भी इन्हें जाना जाता था। शिव की मुखाकृति किसकी प्रसिद्ध कृति है? तो ये है बीसी सान्याल की। अब पढ़ लेते हैं शिल्पी चक्र के बारे में। दिल्ली शिल्पी चक्र की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को। विभाजन के पश्चात पाकिस्तान से भागकर दिल्ली आए कलाकारों ने दिल्ली शिल्पी चक्र की स्थापना की थी। शिल्पी चक्र की स्थापना कब हुई थी? तो ये हुई थी 25 मार्च उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को। शिल्पी चक्र की स्थापना किसने की थी? बीसी सान्याल ने। बीसी सान्याल ने दिल्ली शिल्पी चक्र की स्थापना की थी। शिल्पी चक्र के अन्य सदस्यों में थे यामिनी रॉय, धनराज भगत, ये मूर्तिकार थे, प्राणनाथ मांगो, कंवल कृष्ण और के एस कुलकर्णी, देवयानी कृष्ण, कंवल कृष्ण की पत्नी थी ये देवयानी कृष्ण, जया अप्पा स्वामी, राम कुमार, सतीश गुजराल तथा रामेश्वर ब्रूटा।
ये सभी जो कलाकार थे ये दिल्ली शिल्पी चक्र के कलाकार थे। यामिनी रॉय, धनराज भगत, प्राणनाथ मांगो, कंवल कृष्ण, के एस कुलकर्णी, देवयानी कृष्ण, जया अप्पा स्वामी, राम कुमार, सतीश गुजराल तथा रामेश्वर बूटा। शिल्पी चक्र की प्रथम प्रदर्शनी कब और कहाँ आयोजित की गई थी? तो उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में जनपथ मार्ग नई दिल्ली में शिल्पी चक्र की प्रदर्शनी आयोजित की गई थी। शिल्पी चक्र के किस सदस्य के ऊपर अभिव्यंजनावाद तथा प्रभाववाद का प्रभाव देखने को मिलता है? तो के एस कुलकर्णी के चित्रों पर अभिव्यंजनावाद तथा प्रभाववाद का प्रभाव देखने को मिलता है। शिल्पी चक्र के किस सदस्य ने मूर्तिकला की परंपरा में परिवर्तन का सूत्रपात किया था? ये थे धनराज भगत। धनराज भगत ने शिल्पी चक्र के सदस्य थे ये। इन्होंने मूर्तिकला की परंपरा में परिवर्तन का सूत्रपात किया था। शिल्पी चक्र के किस सदस्य ने विशाल भू अचल और उसमें फैली पर्वत श्रृंखला का चित्रण किया? ये थे जया अप्पा स्वामी। जया अप्पा स्वामी ने विशाल भू अचल और उसमें फैली पर्वत श्रृंखला का चित्रण किया था। शिल्पी चक्र का वह सदस्य जो दृश्य कलाकार था, ये थे राम कुमार। राम कुमार दिल्ली शिल्पी चक्र के दृश्य चित्रकारों में गिने जाते हैं। शिल्पी चक्र का कौन सा सदस्य ग्राफिककार था? तो कृष्ण खन्ना जो थे वो दिल्ली शिल्पी चक्र के सदस्य थे और ग्राफिककार थे। दृश्य चित्रकार थे राम कुमार, ग्राफिककार थे कृष्ण खन्ना और भू अचल व पर्वत श्रृंखला का चित्रण करने वाले थे जया अप्पा स्वामी। धनराज भगत जो थे वो मूर्ति कला की परंपरा में परिवर्तन का सूत्रपात करने वाले कलाकार थे। के एस कुलकर्णी के चित्रों पर अभिव्यंजना तथा प्रभाववाद का प्रभाव देखने को मिलता है। ये सारी चीज़ें थी दिल्ली शिल्पी चक्र के जो कलाकार थे उनकी विशेषताएं। बीसी सान्याल के कुछ प्रसिद्ध चित्र हैं द फ्लाइंग बिजुका, चरवाहा, निराशा और शांति का मार्ग, उखड़े हुए गोल मार्केट के भिखारी, कलकत्ता की सड़क पर विश्राम करता सपेरा, निजामुद्दीन के मेले में, धौल धौलाधर पर्वत श्रृंखला, पर्दे से ढकी नारी, माँ और बच्चा। ये सभी चित्र थे बीसी सान्याल के। एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं। द फ्लाइंग बिजुका, चरवाहा, निराशा और शांति का मार्ग, उखड़े हुए गोल मार्केट के भिखारी, कलकत्ता की सड़क पर विश्राम करता सपेरा, निजामुद्दीन के मेले में, धौलाधर पर्वत श्रृंखला, पर्दे से ढकी नारी, माँ व बच्चा इत्यादि चित्र बीसी सान्याल के हैं। अगले कलाकार हैं आपके धनराज भगत। इनका जीवन काल है 1917 से 1988 ईस्वी के मध्य। 1917 में इनका जन्म हुआ था, 1988 ईस्वी में इनकी मृत्यु हुई थी। धनराज भगत का जन्म हुआ था 20 दिसंबर 1917 ईस्वी में लाहौर में।
ये जो शिल्प आप देख रहे हैं ये धनराज भगत के द्वारा बनाया हुआ शिल्प है। इसका शीर्षक है कॉस्मिक मैन। इसका माध्यम है प्लास्टर। धनराज भगत ने शिल्प की शिक्षा कहाँ से प्राप्त की थी? तो Mayo school of art Lahore से धनराज भगत ने शिल्प कला की शिक्षा प्राप्त की थी। धनराज भगत थे मूर्तिकार। प्रमुख रूप से मूर्तिकार के रूप में धनराज भगत को जाना जाता है। धनराज भगत जो थे वो भारतीय उपमहाद्वीप के तत्कालीन समय में सर्वश्रेष्ठ मूर्तिकार थे। धनराज भगत किस आर्ट कॉलेज में पहले शिक्षक फिर सेवानिवृत्त के समय मूर्तिकला विभाग के अध्यक्ष रहे? तो ये था Delhi college of art. Delhi college of art में धनराज भगत पहले शिक्षक फिर सेवानिवृत्त के समय मूर्तिकला विभाग के अध्यक्ष रहे थे, जिसे वर्तमान कॉलेज ऑफ आर्ट टेक्नोलॉजी के नाम से जाना जाता है। उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में all India fine arts and craft का प्रथम पुरस्कार किसे मिला था? ये मिला था धनराज भगत को। धनराज भगत को भारत सरकार द्वारा पद्मश्री से कब सम्मानित किया गया था? 1977 ईस्वी में धनराज भगत को भारत सरकार द्वारा पद्मश्री सम्मान से सम्मानित किया गया था। धनराज भगत ने अपनी मूर्तियों को किस तकनीक में गढ़ा था? तो ज्यामितीय तकनीक में धनराज भगत ने अपनी मूर्तियों को गढ़ा था। धनराज भगत का माध्यम है पेपर मैशी, सीमेंट कास्टिंग, धातु ढलाई व वेल्डिंग, सेरेमिक, लकड़ी, प्रस्तर तथा धातु एनेमलिंग। क्या क्या थे इनके माध्यम? पेपर मैसी था, सीमेंट कास्टिंग, धातु ढलाई व वेल्डिंग, सेरेमिक, लकड़ी, प्रस्तर तथा धातु इनेमलिंग, ये सभी इनके माध्यम थे। All India fine arts and craft society IFACS New Delhi, इसकी स्थापना हुई थी 1928 ईस्वी में। All India fine arts and craft IFACS की स्थापना कब और कहाँ हुई थी? तो इसकी स्थापना हुई थी 1928 में नई दिल्ली में। वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी में आईफेक्स द्वारा एक क्षेत्रीय कार्यालय कहाँ खोला गया था? तो ये खोला गया था पंचकुला हरियाणा में। आईफेक्स के द्वारा एक कार्यालय खोला गया था उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी में। आईफेक्स के द्वारा दिए जाने वाले सबसे प्रतिष्ठित पुरस्कार में कलाश्री, कला विभूषण तथा कला रत्न की शुरुआत कब हुई थी? 1988 ईस्वी में आईफेक्स के द्वारा दिए जाने वाले सबसे प्रतिष्ठित पुरस्कार में कलाश्री, कला विभूषण तथा कला रत्न की शुरुआत की गई थी। आईफेक्स द्वारा दिए जाने वाले सबसे बड़ा पुरस्कार है कला सम्राट। कला सम्राट का जो पुरस्कार है वो आईफेक्स के द्वारा दिया जाता है, सबसे बड़ा पुरस्कार है। धनराज भगत के मुख्य शिल्प हैं घोड़े की नालबंदी, ये प्रस्तर माध्यम में बना हुआ है। शिवा डांसिंग, ये प्लास्टर माध्यम में बना हुआ है। सितार वादक, ये सीमेंट माध्यम में बना हुआ है। बांसुरी वादक, ये बेलडेड कॉपर माध्यम में बना हुआ है। द किस ये लकड़ी माध्यम में बना हुआ है। कास्मिक मैन ये प्लास्टर माध्यम में बना हुआ है। The king wood and brass nails माध्यम में बना हुआ है। एक बार फिर से इसको रिवाइज कर लेते हैं। इनके जो प्रमुख शिल्प हैं, घोड़े की नालबंदी, शिवा डांसिंग, सितार वादक, बांसुरी वादक, the kiss. Cosmic man, the king, ये सभी इनके शिल्प हैं। अगले आते हैं राम कुमार। इनका जो जीवन काल है वो है 1924 से 2018 के मध्य। इनका जन्म हुआ था 1924 ईस्वी में और इनकी मृत्यु हुई थी 2018 में। राम कुमार का जन्म हुआ था 1924 में शिमला, हिमाचल प्रदेश में। ये जो चित्र आप देख रहे हैं ये राम कुमार के द्वारा बनाया गया चित्र है। इस चित्र का माध्यम है तैल माध्यम। इस चित्र को बनाया गया था उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी में। इस चित्र का शीर्षक है स्वप्न। राम कुमार के बड़े भाई थे प्रसिद्ध हिंदी साहित्यकार निर्मल वर्मा। निर्मल वर्मा जो थे वो राम कुमार के बड़े भाई थे। राम कुमार ने इकोनॉमिक्स में एमए कहाँ से किया था? तो सेंट स्टीफन्स कॉलेज नई दिल्ली से राम कुमार ने इकोनॉमिक्स में एमए किया था। 1943 ईस्वी में एमए में अध्ययन करते हुए राम कुमार ने किसके निर्देशन में कला की कक्षाएं की थी? तो शारदा उकील स्कूल ऑफ आर्ट में सैलोज मुखर्जी के निर्देशन में राम कुमार ने कला की कक्षाएं की थी। सन 1950 ईस्वी में पेरिस में राम कुमार ने किसके निर्देशन में विधिवत कला शिक्षा प्राप्त की? आंद्रे लोते व फर्नांड लेगर के निर्देशन में कला की शिक्षा प्राप्त की थी राम कुमार ने पेरिस में 1950 में। आंद्रे लोते व फर्नांड लेंगर किस कलावाद के थे? तो फ्रेंच घनवादी कलाकार थे आंद्रे लोते व फर्नांड लेंगर। राम कुमार किस रूप में प्रसिद्ध थे? अमूर्त घनवादी दृश्य चित्रकार के रूप में राम कुमार प्रसिद्ध थे। राम कुमार ने अपने दृश्य चित्रण सर्वाधिक किस माध्यम में बनाए? तैल व एक्रिलिक माध्यम में राम कुमार ने अपने दृश्य चित्रण बनाए थे। राम कुमार के चित्रों की प्रथम एकल प्रदर्शनी कहाँ आयोजित की गई थी? 1948 ईस्वी में शिमला में राम कुमार ने अपने चित्रों की प्रथम एकल प्रदर्शनी आयोजित की थी। राम कुमार चित्रकार के साथ साथ और किस रूप में जाने जाते थे? तो राम का राम कुमार चित्रकार के साथ साथ एक हिंदी साहित्यकार के रूप में भी जाने जाते थे। राम कुमार की अब तक कुल कितनी पुस्तकें छप चुकी हैं? तो कुल आठ पुस्तकें राम कुमार की छप चुकी हैं। 1975 ईस्वी में हिंदी कहानीकार के रूप में उत्तर प्रदेश सरकार ने किस चित्रकार को सम्मानित किया था? तो ये थे राम कुमार। राम कुमार को 1975 ईस्वी में हिंदी साहित्यकार के रूप में उत्तर प्रदेश सरकार ने सम्मानित किया था। 1986 ईस्वी में मध्य प्रदेश सरकार का कालिदास पुरस्कार किसे मिला था? राम कुमार को। राम कुमार को 1986 ईस्वी में मध्य प्रदेश सरकार का कालिदास पुरस्कार सम्मान मिला था।
1972 में प्रेमचंद पुरस्कार प्राप्त हुआ था रामकुमार को। 1972 में इन्हें प्रेमचंद पुरस्कार प्राप्त हुआ था। रामकुमार को पद्म भूषण कब मिला था? तो 2010 ईस्वी में रामकुमार को पद्म भूषण सम्मान मिला था। 2011 में ललित कला अकादमी का फेलोशिप किसे प्राप्त हुआ था? रामकुमार को। एक बार फिर से इन्हें दिए जाने वाले सभी सम्मानों को रिवाइज कर लेते हैं। 1975 ईस्वी में हिंदी कहानीकार के रूप में उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा इन्हें सम्मानित किया गया था। 1986 में इन्हें मध्य प्रदेश सरकार द्वारा कालिदास पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। 1972 में इन्हें प्रेमचंद पुरस्कार से सम्मानित किया गया था और 2010 में इन्हें पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था। 2011 में इन्हें ललित कला अकादमी का फेलोशिप प्राप्त हुआ था। वह चित्रकार जिसने बनारस के घाटों का मनोरम चित्रांकन किया है, वे थे रामकुमार। रामकुमार ने बनारस के घाटों का मनोरम चित्रांकन किया है। वह चित्रकार जिसने बनारस व शिमला शहर के चित्रों की श्रृंखला बनाई है, तो रामकुमार ने बनारस तथा शिमला शहर के चित्रों की श्रृंखला बनाई है। रामकुमार की एक कृति बैक बॉन्ड, the back bond को क्रिस्टी न्यूयॉर्क की नीलामी में कुल कितने रुपए प्राप्त हुए थे? तो एक दशमलव एक मिलियन डॉलर रामकुमार की एक कृति थी बैक बॉन्ड, इसे प्राप्त हुए थे। घनवाद से प्रेरणा लेने के उपरांत निजी विशेषता वाले कलाकार थे रामकुमार। रामकुमार जो थे वो घनवाद से प्रेरणा ली थी इन्होंने और निजी विशेषता वाले कलाकार माने जाते थे। पहले भारतीय कलाकार जिन्होंने रूपप्रद आकृतियां फिगरेटिविज्म को छोड़कर अमूर्त चित्रकारी एब्स्ट्रैक्ट आर्ट की थी, ये थे रामकुमार। रामकुमार ने रूपप्रद आकृतियों को छोड़कर अमूर्त चित्रकारी की थी। रामकुमार का 14 अप्रैल 2018 को चौरानवे वर्ष की उम्र में निधन हो गया था दिल्ली में। दिल्ली में इनका निधन हुआ था 14 अप्रैल 2018 में चौरानवे वर्ष की उम्र में। रामकुमार के प्रसिद्ध चित्र हैं वाराणसी चित्र श्रृंखला, बेरोजगार, स्नातकोत्तर, खंडहर, अलविदा, अतीत, ये तेल माध्यम में बना है, परिवार, इसका समय है उन्नीस सौ चौवन, स्वप्न, इसका समय है उन्नीस सौ अट्ठावन, इसका माध्यम है तैल, उड़ान और बैक बॉन्ड इत्यादि रामकुमार के प्रसिद्ध चित्र हैं। एक बार रिवाइज कर लेते हैं। वाराणसी चित्र श्रृंखला, बेरोजगार, स्नातकोत्तर, खंडहर, अलविदा, अतीत जो तैल माध्यम में बना है, परिवार, स्वप्न, उड़ान, बैक बॉन्ड।
ये सभी चित्र राम कुमार के द्वारा बनाए गए हैं। अगले चित्रकार हैं सतीश गुजराल। इनका जन्म हुआ था 1925 ईस्वी में। सतीश गुजराल का जन्म हुआ था 25 दिसंबर 1925 ईस्वी को झेलम, अविभाजित पंजाब में। ये जो चित्र आप देख रहे हैं, ये सतीश गुजराल के द्वारा चित्रित भित्ति चित्र है। ये पंजाब कृषि विश्वविद्यालय लुधियाना में है। सतीश गुजराल के बड़े भाई हैं इंद्र कुमार गुजराल। ये भारत के पूर्व प्रधानमंत्री थे। किस चित्रकार के बड़े भाई भारत के पूर्व प्रधानमंत्री थे? तो ये थे सतीश गुजराल। सतीश गुजराल ने 10 वर्ष की उम्र में अपनी श्रवण शक्ति कैसे खो दी? कश्मीर में एक रिक्की पुल को पार करते वक्त रैपिड में गिर जाने की वजह से इनकी श्रवण शक्ति खो गई थी। सतीश गुजराल की श्रवण शक्ति कितने वर्ष बाद वापस आई थी? तो उन्नीस सौ अट्ठानवे में एक सर्जरी में इनकी श्रवण शक्ति वापस आई थी बासठ साल बाद। वर्ष उन्नीस सौ उनतालीस से 1944 के मध्य सतीश गुजराल ने Mayo school of arts Lahore से कला की शिक्षा प्राप्त की थी। इसके पश्चात 1944 से उन्नीस सौ सैंतालीस के मध्य इन्होंने J J school of art Mumbai से कला की शिक्षा प्राप्त की थी। इसके पश्चात उन्नीस सौ बावन से उन्नीस सौ चौवन के मध्य इन्होंने Palacio de Bellas Artes Mexico City में प्रसिद्ध भित्ति चित्रकार डिएगो रिवेरा व डेविड अल्फारो सिकिओरोस से कला की शिक्षा प्राप्त की थी। मैक्सिकन कला के रूप में प्रभावित चित्रकार थे सतीश गुजराल। सतीश गुजराल द्वारा 20वीं सदी में निर्मित किसी बेहतरीन इमारतों में से एक के रूप में आर्किटेक्ट्स के अंतर्राष्ट्रीय मंच द्वारा चुना गया था। नई दिल्ली में स्थित बेल्जियम दूतावास को बेहतरीन इमारतों में से एक के रूप में आर्किटेक्ट के अंतर्राष्ट्रीय मंच पर चुना गया था। 1977 ईस्वी में बेल्जियम सरकार द्वारा ऑर्डर ऑफ द क्राउन पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम गैर बेल्जियम नागरिक थे सतीश गुजराल। सतीश गुजराल को 1977 ईस्वी में बेल्जियम सरकार द्वारा ऑर्डर ऑफ द क्राउन पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। वर्ष उन्नीस ईस्वी में किसने वर्ल्ड ट्रेड फेयर न्यूयॉर्क के लिए म्यूरल बनाए थे? तो ये थे सतीश गुजराल। सतीश गुजराल ने उन्नीस ईस्वी में वर्ल्ड ट्रेड फेयर न्यूयॉर्क के लिए म्यूरल बनाए थे। वे कलाकार जो 2007 BBC television film Persian the day India burned का हिस्सा बने थे, ये थे सतीश गुजराल। सतीश गुजराल 2007 BBC television film Persian the day India burned का हिस्सा बने थे।
सुजाता कुलश्रेष्ठ द्वारा सतीश गुजरात के, गुजराल के जीवन पर बनाई गई 24 मिनट की एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म कब रिलीज़ हुई थी? तो ये रिलीज़ हुई थी 15 फरवरी 2012 को। इसे बनाया था सुजाता कुलश्रेष्ठ ने। ये सतीश गुजराल के जीवन पर बनाई गई 24 मिनट की एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म थी। सतीश गुजराल थे। सतीश गुजराल नवतांत्रिक तथा अभिव्यंजनावादी कलाकार थे। सतीश गुजराल किस रूप में प्रसिद्ध थे? तो ये चित्रकार, वस्तुकार, भित्ति चित्रकार या म्यूरलिस्ट के रूप में प्रसिद्ध थे। उस चित्रकार का नाम बताइए जो वस्तुकार भी है। तो ये थे सतीश गुजराल। ये चित्रकार के साथ साथ वस्तुकार के रूप में भी जाने जाते हैं। सतीश गुजराल की सर्वाधिक प्रसिद्धि है भित्ति चित्रकार या म्यूरलिस्ट के रूप में। म्यूरलिस्ट के रूप में सर्वाधिक प्रसिद्धि सतीश गुजराल को प्राप्त हुई थी। प्रख्यात चित्र विलाप का चित्रकार कौन है? तो ये हैं सतीश गुजराल। विलाप शीर्षक का जो चित्र है उसके चित्रकार हैं सतीश गुजराल। सतीश गुजराल की मृत्यु हो चुकी है। 26 मार्च 2020 को इनकी मृत्यु हुई थी नई दिल्ली में। सतीश गुजराल के प्रसिद्ध चित्र हैं तूफान के तिनके, तिरस्कार, आत्महत्या के पूर्व, दर्द का मसीहा, स्मृतियों का जाल, दोपहरी का अंधियारा इत्यादि। एक बार रिवाइज कर लेते हैं। तूफान के तिनके, तिरस्कार, आत्महत्या के पूर्व, दर्द का मसीहा, स्मृतियों का जाल, दोपहरी का अंधियारा इत्यादि चित्र हैं सतीश गुजराल के। अगले आपके कलाकार हैं कट्टीगरी कृष्ण हेब्बर। के के हेब्बर के नाम से इन्हें जाना जाता है। इनका जीवन काल है 1912 से 1996 ईस्वी के मध्य। 1912 में इनका जन्म हुआ था, 1996 ईस्वी में इनकी मृत्यु हुई थी। के के हेब्बर का जन्म हुआ था 1912 ईस्वी में कर्नाटक के काटिगेरी ग्राम में। कर्नाटक के काटिगेरी ग्राम में इनका जन्म हुआ था। ये जो चित्र आप देख रहे हैं ये चित्र है, इसका शीर्षक है मुर्गे की लड़ाई, जो कि के के हब्बार का एक प्रसिद्ध चित्र है। के के हेब्बार ने कला में डिप्लोमा कहाँ से प्राप्त किया था? 1940 से 1945 ईस्वी के मध्य sir J J school of art से, जो कि मुंबई में स्थित है, के के हब्बार ने कला का डिप्लोमा किया था। Art now India, art now India में किसने पहली बार अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर दर्शकों का दिल जीत लिया, जिसका आयोजन ब्रुसेल्स और लंदन में 1965 ईस्वी में किया गया? के के हेब्बार ने आर्ट नाउ इंडिया में पहली बार अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर दर्शकों का दिल जीत लिया। अब आपका आता है बॉम्बे ग्रुप मुंबई। इसका समय है उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी। बॉम्बे ग्रुप की स्थापना कब और कहाँ हुई थी? तो उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में मुंबई में बॉम्बे ग्रुप की स्थापना हुई थी। कौन सा कलाकार बॉम्बे ग्रुप का नेता था? तो के के हेब्बर जो थे वो बॉम्बे ग्रुप के नेता कलाकार थे। बॉम्बे ग्रुप के जो सदस्य थे वो थे के के हेब्बर, आरा, गांडे, चावड़ा, कुलकर्णी, गायतोंडे, मोहन सामंत, पलसीकर, बाबूराव साद लवकर, हरिकिशन लाल, अकबर पदमसी, जहांगीर साबावाला, तैयब मेहता, बद्री नारायणम, होमी पटेल व अंबादास। एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं। हेब्बर, आरा, गांडे, चावड़ा, कुलकर्णी, गायतोंडे, मोहन सामंत, पलसीकर, बाबूराव साद लवकर, हरिकिशन लाल, अकबर पदमसी, जहांगीर साबावाला, तैयब मेहता, बद्री नारायणम, होमी पटेल और अम्बा दास आदि जो कलाकार थे ये बॉम्बे ग्रुप के सदस्य थे। बॉम्बे ग्रुप के कलाकारों ने किस कलावाद को अधिक महत्व दिया था? तो अमूर्त अभिव्यंजनावाद को बॉम्बे ग्रुप के कलाकारों ने अधिक महत्व दिया था। बॉम्बे ग्रुप ने कुल कितनी प्रदर्शनियों का आयोजन किया था? तो कुल छह प्रदर्शनियों का आयोजन बॉम्बे ग्रुप ने किया था। बॉम्बे ग्रुप निष्क्रिय हो गया था उन्नीस सौ बासठ में। उन्नीस सौ बासठ के लगभग बॉम्बे ग्रुप निष्क्रिय हो गया था। भारत सरकार ने के के हेब्बर को पद्मश्री से कब नवाजा था? उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में। उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में के के हेब्बर को पद्मश्री से भारत सरकार ने नवाजा था। उन्नीस सौ इक्यासी से उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी के मध्य ललित कला अकादमी के अध्यक्ष रहे थे के के हेब्बर। के के हेब्बर उन्नीस सौ इक्यासी से उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी के मध्य ललित कला अकादमी के अध्यक्ष रहे थे। भारत सरकार ने कला में हेब्बर के योगदान के लिए पद्म भूषण से कब सम्मानित किया था? तो उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में के के हेब्बर को भारत सरकार ने पद्म विभूषण से सम्मानित किया था। हेब्बर की प्रसिद्धि रही लयात्मक रेखांकन से। लय की अनुभूति प्राप्त करने के लिए के के हेब्बर ने किससे नृत्य की कला शिक्षा प्राप्त की थी? सुप्रसिद्ध आचार्य पंडित सुंदरलाल से इन्होंने नृत्य कला की शिक्षा प्राप्त की थी। के के हेब्बर के अंतिम दिनों की चित्र शैली है शास्त्रीय। शास्त्रीय शैली जो है वो के के हेब्बर के अंतिम दिनों के चित्रों की शैली मानी जाती है। सशक्त रेखांकन के लिए प्रसिद्ध हैं के के हेब्बर। के के हेब्बर के रेखा चित्रों का संग्रह है भारत कला भवन वाराणसी में। भारत कला भवन वाराणसी में के के हेब्बर के रेखा चित्रों का संग्रह पाया जाता है।
के के हेब्बर की कला पर किसका प्रभाव था? तो पॉल गॉगिन और अमृता शेरगिल का प्रभाव के के हेब्बर की कला पर पाया जाता है। के के हेब्बर के प्रसिद्ध चित्र हैं मुर्गों की लड़ाई, चंडीगढ़ संग्रहालय में संग्रहित है, धान कूटते हुए, टाइल फैक्ट्री, श्रद्धा, भिखारी, भारतीय नृत्य, साधु, festival in a slum, festival in a slum, Tamasha लोक नृत्य, बीड़ा इत्यादि के के हेब्बर के प्रसिद्ध चित्र हैं। एक बार रिवाइज कर लेते हैं। मुर्गों की लड़ाई जो कि चंडीगढ़ संग्रहालय में संग्रहित है, धान कूटते हुए, टाइल फैक्ट्री, श्रद्धा, भिखारी, भारतीय नृत्य, साधु, फेस्टिवल इन अ स्लम, तमाशा लोक नृत्य, बीड़ा आदि जो चित्र हैं ये के के हेब्बर के प्रसिद्ध चित्र हैं। अगले कलाकार हैं नारायण श्रीधर बेंद्रे। नारायण श्रीधर बेंद्रे का जीवन काल है 1910 से उन्नीस सौ बानवे ईस्वी के मध्य। 1910 में इनका जन्म हुआ था और उन्नीस सौ बानवे में इनकी मृत्यु हुई थी। एन एस बेंद्रे का जन्म कब और कहाँ हुआ था? तो 21 अगस्त सन 1910 ईस्वी में मध्य प्रदेश के इंदौर शहर में इनका जन्म हुआ था। ये जो चित्र आप देख रहे हैं ये नारायण श्रीधर बेंद्रे का चित्र है। इसका शीर्षक है मेमने के साथ ग्रामीण लड़की। एन एस बेंद्रे ने इंदौर में कला की शिक्षा किससे प्राप्त की थी? तो डी डी देवलालीकर से एन एस बेंद्रे ने कला की शिक्षा प्राप्त की थी। डी डी देवलालीकर से एन एस बेंद्रे के अतिरिक्त किसी अन्य आधुनिक व समकालीन कलाकार ने शिक्षा प्राप्त की थी, वे कौन थे? आप कमेंट बॉक्स में इसका आंसर मुझे देंगे। 1933 ईस्वी में एन एस बेंद्रे ने आर्ट में डिप्लोमा कहाँ से प्राप्त किया था? तो J J school of art Mumbai में इन्होंने कला में डिप्लोमा प्राप्त किया था। किस कलाकार ने कश्मीर सरकार के विजिटर्स ब्यूरो में बतौर कलाकार पत्रकार के रूप में कार्य किया था? तो ये थे N S Bendre. N S Bendre ने कश्मीर सरकार के विजिटर्स ब्यूरो में बतौर कलाकार पत्रकार के रूप में कार्य किया था। एन एस बेंद्रे को बॉम्बे आर्ट सोसाइटी का स्वर्ण पदक कब प्राप्त हुआ था? तो 1941 ईस्वी में बॉम्बे आर्ट सोसाइटी का स्वर्ण पदक एन एस बेंद्रे को प्राप्त हुआ था 1941 ईस्वी में। सन 1986 से सतासी ईस्वी में किस कलाकार को कालिदास सम्मान मिला था? तो ये मिला था एन एस बेंद्रे को। एन एस बेंद्रे को 1986 से सतासी में कालिदास सम्मान से सम्मानित किया गया था। एन एस बेंद्रे के प्रमुख शिष्य थे ज्योति भट्ट, त्रिलोक कौर, शांति दवे, जी आर संतोष, रतन परिमू तथा गुलाम मोहम्मद शेख। एक बार रिवाइज कर लें। ज्योति भट्ट, त्रिलोक कौर, शांति दवे, जी आर संतोष, रतन परिमू तथा गुलाम मोहम्मद शेख जो थे वो एन एस बेंद्रे बेंद्रे के प्रमुख शिष्य थे। 1950 ईस्वी में एन एस बेंद्रे किस विद्यालय में प्रथम रीडर विख्याता नियुक्त किए गए? ललित कला संकाय महाराजा सयाजीराव विश्वविद्यालय बड़ौदा में 1950 ईस्वी में एन एस बेंद्रे को विश्वविद्यालय के प्रथम रीडर या विख्याता नियुक्त किया गया था। भारतीय कलाकारों में बिंदुवादी कलाकार थे N S Bendre. N S Bendre जो थे वो भारतीय कलाकारों में बिंदुवादी कलाकार के रूप में जाने जाते थे। भारत में नवप्रभाववाद में प्रयोग करने वाले प्रथम कलाकार थे N S Bendre. N S Bendre जो थे वो नवप्रभाववाद में प्रयोग करने वाले प्रथम कलाकार के रूप में जाने जाते हैं। किस कलाकार ने प्रभाववाद तथा घनवादी शैली को अपनाकर अपनी रचनाओं को जीव, जीवांतता प्रदान की थी? तो ये थे N S Bendre. N S Bendre ने प्रभाववादी व घनवादी शैली को अपनाया था और अपनी रचनाओं में जीवांतता प्रदान की थी। भारत में प्रथम प्रभाववादी प्रवृत्ति का सर्वप्रथम परिचय किसने दिया था? तो जे जे स्कूल ऑफ आर्ट के निर्देशक ग्लेड स्टोन सोलोमन ने भारत में प्रथम प्रभाववादी प्रवृत्ति का सर्वप्रथम परिचय दिया था। सन 1956 में बनाया गया चित्र सौराष्ट्र के बारवाड़ा का चित्रकार कौन है? तो सौराष्ट्र के बारवाड़ा का चित्रकार है N S Bendre. N S Bendre ने 1956 ईस्वी में सौराष्ट्र के बारवाड़ा नामक चित्र बनाया था। ललित कला मोनोग्राफ के मुख्य पृष्ठ पर छपा चित्र सूर्यमुखी फूल किसका है? तो ये है एन एस बेंद्रे का। एन एस बेंद्रे का जो चित्र है उसका नाम है सूर्यमुखी फूल, जो कि ललित कला मोनोग्राफ के मुख्य पृष्ठ पर छपा है। गपशप चित्र को एन एस बेंद्रे ने 1955 से 1965 ईस्वी की कालावधि में किस माध्यम में चित्रित किया? तो ये कैनवास पर तेल रंग में इन्होंने चित्रित किया था। इनका चित्र का शीर्षक था गपशप, जिसको इन्होंने 1955 से 1965 ईस्वी के मध्य चित्रित किया था। एन एस बेंद्रे के प्रमुख चित्र हैं श्रृंगार, कंधे पर बच्चा, लकड़ी का गट्ठर उठाते, फूल बेचने वाली, लकड़ी काटने वाली, युवती, ज्येष्ठ की दोपहर, दार्जिलिंग की चाय के बागानों में युवती, गाय और बछड़ा, तोता और चमेलियन, राजस्थान के ग्रामीण, कठियावाड़ के ग्रामीण। फिर से एक बार रिवाइज कर लेते हैं। श्रृंगार, कंधे पर बच्चा, लकड़ी का गट्ठर उठाते, फूल बेचने वाली, लकड़ी काटने वाली, युवती, ज्येष्ठ की दोपहर, दार्जिलिंग की चाय के बागान में युवती, गाय और बछड़ा, तोता और चमेलियन, राजस्थान का ग्रामीण और कठियावाड़ का ग्रामीण इत्यादि जो चित्र हैं वो बेंद्रे के प्रसिद्ध चित्र हैं।
बेंद्रे को उनके चित्र थार्न कांटे के लिए ललित कला अकादमी से राष्ट्रीय पुरस्कार कब मिला था? तो 1955 ईस्वी में बेंद्रे को उनके चित्र थार्न के लिए ललित कला अकादमी से राष्ट्रीय पुरस्कार मिला था। एन एस बेंद्रे को पद्मश्री व पद्म भूषण पुरस्कार मिला था। उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में इन्हें पद्मश्री सम्मान से सम्मानित किया गया था। उन्नीस सौ बानवे में इन्हें पद्म भूषण सम्मान से सम्मानित किया गया था। एन एस बेंद्रे का देहांत कब और कहाँ हो गया था? तो 19 फरवरी उन्नीस सौ बानवे ईस्वी को मुंबई में एन एस बेंद्रे का देहांत हो गया था।
अगले आपके कलाकार आते हैं तैयब मेहता। इनका जीवन काल है 1925 से लेकर 2009 ईस्वी के मध्य। 1925 में इनका जन्म हुआ था, 2009 में इनकी मृत्यु हुई थी। तैयब मेहता का जन्म कब और कहाँ हुआ था? तो 26 जुलाई 1925 ईस्वी को गुजरात के खेड़ा जिले के कपाड़वंज गांव में इनका जन्म हुआ था। तैयब मेहता ने अपने कैरियर की शुरुआत की थी मुंबई के प्रसिद्ध टेरडो फिल्म स्टूडियो में बतौर फिल्म एडिटर के रूप में इन्होंने अपने कैरियर की शुरुआत की थी। ये जो चित्र आप यहाँ देख रहे हैं ये तैयब मेहता का चित्र है। इसका शीर्षक है दुर्गा महिषासुर मर्दिनी। दुर्गा महिषासुर मर्दिनी शीर्षक का यह चित्र है। तैयब मेहता ने चित्रकारी में रुचि होने के कारण कला में डिप्लोमा कहाँ से प्राप्त किया? तो J J school of arts Mumbai से इन्होंने कला में डिप्लोमा प्राप्त किया था। 1968 ईस्वी में तैयब मेहता को उनके किस चित्र के लिए प्रथम त्रिनाले नई दिल्ली का स्वर्ण पदक प्राप्त हुआ था? इनका चित्र था गिरते हुए शरीर, फॉलिंग फिगर्स, जिसके लिए इन्हें उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में प्रथम तिनाले नई दिल्ली का स्वर्ण पदक प्राप्त हुआ था। वर्ष 1970 ईस्वी में तैयब मेहता ने 16 मिनट की कौन सी लघु फिल्म बनाई थी? ये फिल्म थी कुदाल। कुदाल नामक फिल्म इन्होंने 1970 ईस्वी में बनाई थी। इसका समय था 16 मिनट। फिल्म कुदाल को तैयब मेहता ने कहाँ फिल्माया था? तो मुंबई के बांद्रा स्थित कत्ल घर में इन्होंने कुदाल फिल्म को फिल्माया था। तैयब मेहता की फिल्म कुदाल को कब फिल्म फेयर क्रिटिक्स अवार्ड मिला था? तो 1970 ईस्वी में इनकी फिल्म कुदाल को फिल्म फेयर क्रिटिक्स अवार्ड मिला था। तैयब मेहता को मध्य प्रदेश सरकार का कालिदास सम्मान कब प्राप्त हुआ? 1988 ईस्वी में तैयब मेहता को मध्य प्रदेश सरकार का कालिदास सम्मान प्राप्त हुआ था। तैयब मेहता की प्रसिद्ध पेंटिंग सेलिब्रेशन वर्ष 2002 में हुई क्रिस्टी की नीलामी में कुल कितने मूल्य में बिकी थी? एक दशमलव पाँच करोड़ रुपए में या तीन लाख सत्रह हज़ार पाँच सौ अमेरिकी डॉलर में इनकी जो चित्र थी सेलिब्रेशन वो 2002 में क्रिस्टी की नीलामी में बिकी थी।
मई 2005 में तैयब मेहता की पेंटिंग काली सेफ्रोनार्ट भारतीय नीलामी घर की ऑनलाइन नीलामी में कितने रुपए में बेची गई? तो ये एक करोड़ रुपए में बेची गई थी, या फिर दो लाख तीस हज़ार अमेरिकी डॉलर भी इसको कहा जा सकता है। वर्ष 2005 में तैयब मेहता की पेंटिंग महिषासुर मर्दिनी को क्रिस्टी की नीलामी में कितने रुपए मिले थे? तो इनकी जो पेंटिंग थी महिषासुर मर्दिनी, इसको एक दशमलव पाँच आठ चार मिलियन डॉलर 2005 में क्रिस्टी की नीलामी में मिले थे। 19 नवंबर 2018 को तैयब मेहता की पेंटिंग दुर्गा महिषासुर मर्दिनी मुंबई में सुदबी की नीलामी में बाउंडलेस इंडिया में कुल कितने मूल्य में बिकी थी? तो ये बिकी थी 29 लाख डॉलर में, करीब बीस दशमलव उनचास करोड़ रुपए में। दिसंबर 2005 में एशियान की नीलामी में तैयब मेहता की पेंटिंग गेस्चर को तीन दशमलव एक करोड़ रुपए की बोली लगाकर किसने खरीदा था? तो इसे खरीदा था रंजीत मलकानी ने तीन दशमलव एक करोड़ रुपए में। ये पेंटिंग थी गेस्चर। तैयब मेहता को भारत सरकार का पद्म भूषण पुरस्कार कब प्राप्त हुआ? 2007 ईस्वी में तैयब मेहता को भारत सरकार द्वारा पद्म भूषण सम्मान प्राप्त हुआ था। तैयब मेहता का निधन हुआ था 2 जुलाई 2009 में। 2 जुलाई 2009 में मुंबई में तिरासी वर्ष की आयु में इनका निधन हुआ था। तैयब मेहता थे अभिव्यंजनावादी कलाकार। अभिव्यंजनावाद का प्रभाव इनके चित्रों पर दिखाई देता था। तैयब मेहता पर किस कलाकार का प्रभाव था? तो ब्रिटिश चित्रकार डेविड हाकनी का प्रभाव तैयब मेहता के चित्रों पर दिखाई देता था। किस भारतीय चित्रकार की पेंटिंग काली जून 2018 में एक नीलामी में रिकॉर्ड रुपए 26.4 करोड़ रुपए में बिकी थी? तो ये तैयब मेहता की एक पेंटिंग थी जिसका शीर्षक था काली, जो जून 2018 में एक नीलामी में 26.4 करोड़ रुपए में बिकी थी। अगले कलाकार हैं जगदीश स्वामीनाथन। इनका जीवन काल है 1928 से उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी के मध्य। 1928 में इनका जन्म हुआ था, उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी में इनकी मृत्यु हुई थी। जगदीश स्वामीनाथन का जन्म कब और कहाँ हुआ था? 21 जून 1928 को शिमला में जगदीश स्वामीनाथन का जन्म हुआ था। ये जो चित्र आप देख रहे हैं ये जगनी जगदीश स्वामीनाथन के द्वारा बनाया गया है। इस चित्र का शीर्षक है जर्नी वन। जर्नी वन इस चित्र का शीर्षक है जो जगदीश स्वामीनाथन के द्वारा बनाया गया था। अब बात करते हैं ग्रुप 1890 की। नई दिल्ली उन्नीस ईस्वी में इसे स्वीकृति प्रदान की गई थी। ग्रुप 1890 की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में भावनगर, गुजरात में।
जबकि इसको स्वीकृति मिली थी उन्नीस ईस्वी में नई दिल्ली में। ग्रुप 1890 को औपचारिक रूप से स्वीकृति कब और कहाँ मिली थी? तो उन्नीस ईस्वी में नई दिल्ली में इसको औपचारिक रूप से स्वीकृति मिली थी। ग्रुप 1890 के संस्थापक थे जे स्वामीनाथन या जगदीश स्वामीनाथन। ग्रुप 1890 को यह नाम देने के पीछे क्या कारण था? यह जिस भवन में स्थापित हुआ था उसका नंबर 1890 था। जिस भवन में ग्रुप 1890 की स्थापना हुई थी उस भवन का नंबर था 1890। इसके कारण इस ग्रुप का नाम पड़ा था ग्रुप 1890। ग्रुप 1890 की स्थापना किसके मकान पर हुई थी? तो जे पांड्या के मकान नंबर 1890 पर ग्रुप 1890 की स्थापना हुई थी। ग्रुप 1890 में कुल कितने सदस्य थे? कुल 12 सदस्य ग्रुप 1890 में थे। जे स्वामीनाथन, जयराम पटेल, राजेश मेहरा, गुलाम मोहम्मद शेख, राघव कनेरिया, हिम्मत शाह, ज्योति भट्ट, अंबादास, एम रेड्डप्पा नायडू, बालकृष्ण पटेल, एस जी निगम और एरिक बोवन। ये सभी ग्रुप 1890 के कुल 12 सदस्य थे। एक बार रिवाइज कर लेते हैं। जे स्वामीनाथन, जयराम पटेल, राजेश मेहरा, गुलाम मोहम्मद शेख, राघव कनेरिया, हिम्मत शाह, ज्योति भट्ट, अंबादास, एम रेड्डप्पा नायडू, बालकृष्ण पटेल, एस जी निगम, एरिक बोवन, ये सभी ग्रुप 1890 के सदस्य थे। ग्रुप 1890 का कैटलॉग किसने तैयार किया था? तो अति यथार्थवादी कवि तथा मैक्सिको के राजदूत ऑक्टेवियो पाज ने ग्रुप 1890 का कैटलॉग तैयार किया था। उस ग्रुप का नाम बताइए जिसकी पहली व अंतिम प्रदर्शनी उन्नीस ईस्वी में हुई। तो ये था ग्रुप 1890, इसकी पहली व अंतिम प्रदर्शनी हुई थी उन्नीस ईस्वी में। ग्रुप 1890 की प्रथम व अंतिम प्रदर्शनी 20-29 अक्टूबर उन्नीस ईस्वी को रविंद्र भवन नई दिल्ली में हुई थी। इसका उद्घाटन किसने किया था? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने इसका उद्घाटन किया था। ग्रुप 1890 का कौन सा कलाकार प्रसिद्ध चित्रकार व कवि कलाकार इतिहासकार था? जी एम शेख जो थे वो ग्रुप 1890 के एक ऐसे कलाकार थे जो प्रसिद्ध चित्रकार, कवि तथा कला इतिहासकार तीनों थे। ग्रुप 1890 का प्रसिद्ध मास्टर प्रिंट मेकर कौन था? तो ये थे ज्योति भट्ट। ज्योति भट्ट ग्रुप 1890 के प्रसिद्ध मास्टर प्रिंट मेकर थे। जगदीश स्वामीनाथन कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी में शामिल हुए थे 1948 ईस्वी में। 1948 ईस्वी में कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी में जगदीश स्वामीनाथन शामिल हुए थे।
मजदूर आवाज़ पत्रिका का संपादन किसने किया था? तो ये किया था जे स्वामीनाथन ने। जगदीश स्वामीनाथन ने मजदूर आवाज़ नामक पत्रिका का संपादन किया था। अब पढ़ते हैं भारत भवन भोपाल उन्नीस सौ बयासी ईस्वी। भारत भवन की स्थापना उन्नीस सौ बयासी ईस्वी में भोपाल में हुई थी। भारत भवन के संस्थापक थे अशोक वाजपेयी, भारतीय प्रशासनिक सेवा के पूर्व अधिकारी तथा कवि, निबंधकार व साहित्य कला आलोचक। ये सभी इनके गुण थे, इनकी विशेषताएं थीं अशोक वाजपेयी की, जो कि भारत भवन के संस्थापक थे। भारत भवन भोपाल के प्रथम निर्देशक कौन थे? तो जे स्वामीनाथन भारत भवन भोपाल के प्रथम निदेशक थे। भारत भवन भोपाल को किसने डिज़ाइन किया था? तो इसे डिज़ाइन किया था चार्ल्स कोरिया ने भारत कला भवन को डिज़ाइन किया था। भारत भवन के कितने अंग हैं? तो भारत भवन के पांच अंग हैं: रूपांकर, ललित कला संग्रहालय, रंगमंडल, रंगमंच, वागर्थ भारतीय कलाओं का केंद्र, अनहद शास्त्रीय और लोक संगीत का केंद्र, पांचवा है छवि सिनेमा के लिए। इसके जो पांच अंग हैं वो हैं रूपांकर, रंगमंडल, वागर्थ, अनहद और छवि। भारत में जनजातीय कला का सबसे बड़ा संग्रह है भारत भवन भोपाल। भारत भवन भोपाल में जनजातीय कला का सबसे बड़ा संग्रह प्राप्त होता है। दैनिक हिंदुस्तान व सरिता में बच्चों की कहानियाँ कौन लिखता था? तो दैनिक हिंदुस्तान व सरिता में बच्चों की जो कहानियाँ लिखते थे वो थे जे स्वामीनाथन। जे स्वामीनाथन ने कला शिक्षा प्राप्त की थी दिल्ली पॉलिटेक्निक में शैलोज मुखर्जी तथा बीसी सान्याल के निर्देशन में। उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में तीन वर्ष की अवधि के लिए ग्राफिक कलाओं का अध्ययन हेतु जे स्वामीनाथन कहाँ गए? ये गए थे Academic of Fine Art Warsaw Poland. Academic of Fine Art Warsaw Poland ये गए थे उन्नीस सौ सत्तावन में तीन वर्ष की अवधि के लिए ग्राफिक कलाओं का अध्ययन करने हेतु। समान विचारधारा वाले साथी कलाकारों के सहयोग से ग्रुप 1890 की स्थापना किसने की थी? तो ये की थी जे स्वामीनाथन ने। 1966 ईस्वी में मासिक कांट्रा कला पत्रिका का प्रकाशन किसने किया था? तो जे स्वामीनाथन ने 1966 ईस्वी में मासिक कांट्रा कला पत्रिका का प्रकाशन किया था।
किस कलाकार ने गोंड पेंटिंग या जनजातीय कला को संरक्षण प्रदान किया था? जे स्वामीनाथन ने गोंड पेंटिंग या जनजातीय कला को संरक्षण प्रदान किया था। 1981 ईस्वी में जे स्वामीनाथन ने किस गोंड आर्टिस्ट को खोजा? तो ये थे जनगढ़ सिंह श्याम। जनगढ़ सिंह श्याम एक गोंड आर्टिस्ट थे जिन्हें 1981 में जे स्वामीनाथन ने खोजा था। भारत के प्रथम आधुनिक गोंड कलाकार हैं जनगढ़ सिंह श्याम। जनगढ़ सिंह श्याम जो हैं वो भारत के प्रथम आधुनिक गोंड कलाकार हैं। 13 फरवरी उन्नीस सौ बयासी ईस्वी को स्थापित भारत भवन भोपाल के प्रथम निर्देशक नियुक्त थे जे स्वामीनाथन। भारत भवन भोपाल के एक समारोह में जे स्वामीनाथन को मरणोपरांत कालिदास सम्मान कब प्रदान किया गया? 13 फरवरी उन्नीस सौ पचानवे ईस्वी को मरणोपरांत कालिदास सम्मान से इन्हें सम्मानित किया गया था भारत कला भवन में। जे स्वामीनाथन थे चित्रकार, कवि और लेखक। ये तीनों ही विशेषताएं इनकी थीं। चित्रकार थे, कवि थे और लेखक भी थे। जे स्वामीनाथन कलाकार थे अति यथार्थवाद के। अति यथार्थवाद का इनके चित्रों पर प्रभाव था। जे स्वामीनाथन के प्रसिद्ध चित्र हैं बर्ड एंड माउंटेन चित्र श्रृंखला। इसके अतिरिक्त है जर्नी वन। ये जो चित्र हैं ये जे स्वामीनाथन के चित्र हैं। अगले आपके कलाकार हैं जे राम पटेल। जे राम पटेल का जन्म हुआ था 1930 ईस्वी में। जे राम का जन्म कब और कहाँ हुआ था? 20 जून 1930 ईस्वी में गुजरात के सोजित्र में जे राम पटेल का जन्म हुआ था। जे राम पटेल ने कला अध्ययन किया था sir J J school of art Mumbai से। Sir J J school of art Mumbai से जे राम पटेल ने कला का अध्ययन किया था। National institute of design NID Ahmedabad तथा ऑल इंडिया हैंडलूम बोर्ड एवं स्कूल ऑफ आर्किटेक्चर अहमदाबाद में डिज़ाइन कंसल्टेंट रहे थे जयराम पटेल। कला जगत में जयराम की पहचान किस काम के कारण बनी थी? तो कागज़ पर रेखांकन और धातु की चादर तथा काष्ठ पर रिलीफ के कारण जयराम पटेल की पहचान बनी थी। वह प्रसिद्ध कलाकार जो अपनी जली जलाई लकड़ी के शिल्पों के लिए प्रसिद्ध था। तो ऐसे क्वेश्चन आने के चांसेस रहते हैं एग्जाम में, इसलिए इनको थोड़ा ध्यान से आप देख लीजिए। जयराम पटेल जो थे वो अपनी जली जलाई लकड़ी के शिल्पों के लिए प्रसिद्ध थे। अगले कलाकार आते हैं ज्योति भट्ट। इनका जन्म हुआ था 1934 ईस्वी में। ज्योतिंद्र मानशंकर भट्ट, जिसे ज्योति भट्ट के रूप में जाना जाता है, का जन्म हुआ था 12 मार्च 1934 ईस्वी को भावनगर गुजरात में। ज्योति भट्ट ने चित्रकला में डिप्लोमा व पोस्ट डिप्लोमा प्राप्त किया था एन एस बेंद्रे व के जी सुब्रमण्यम के निर्देशन में महाराजा सयाजीराव विश्वविद्यालय बड़ौदा से।
ज्योति भट्ट किस रूप में प्रसिद्ध हैं? तो ये प्रसिद्ध हैं प्रिंट मेकर या छापाकार के रूप में। भारत की स्वतंत्रता की 25वीं वर्षगांठ के अवसर पर डाक टिकटों के डिज़ाइन के लिए प्रथम पुरस्कार किसे प्राप्त हुआ था? ये प्राप्त हुआ था ज्योति भट्ट को। ज्योति भट्ट को भारत की स्वतंत्रता की 25वीं वर्षगांठ के अवसर पर डाक टिकटों के डिज़ाइन के लिए प्रथम पुरस्कार दिया गया था। उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में राज्य ललित कला प्रदर्शनी गुजरात में ग्राफिक प्रिंट के लिए प्रथम पुरस्कार किसे प्राप्त हुआ था? ये प्राप्त हुआ था ज्योति भट्ट को। ज्योति भट्ट को उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में राज्य कला प्रदर्शनी गुजरात में ग्राफिक प्रिंट के लिए प्रथम पुरस्कार मिला था।
आधुनिक तथा समकालीन कलाकार का ये फर्स्ट पार्ट था। आज का वीडियो यहीं ख़त्म होता है। सेकंड पार्ट के साथ फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।